नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान, जो सभी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। एक छोटे से बच्चे से लेकर बड़ों तक के लिए इस ज्ञान की बहुत आवश्यकता होती है। यदि आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, computer course करना चाहते हैं, या जो भी एक्स वाई जेड आप कंप्यूटर के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए इस ज्ञान की बहुत आवश्यकता होती है। इसके अंतर्गत हम क्या क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं, तो इसके अंतर्गत सबसे पहले हम जानेंगे कंप्यूटर की बेसिक जानकारी, यानी कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर क्या काम करता है, ये सारी चीज़ें कैसे काम करता है। उसके बाद हम कंप्यूटर की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, जिसके अंतर्गत कंप्यूटर बनने से पहले कौन-कौन सी चीज़ें बनी, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। उसके बाद हम जो है कंप्यूटर की पीढ़ी, जिसे हम जनरेशन बोलते हैं, वो भी हम यहाँ पर बात करेंगे। उसके बाद कंप्यूटर के अंतर्गत स्टोरेज होती है, जिसमें रैम आ जाती है, यानी कि आपकी प्राइमरी मेमोरी आ जाती है, सेकेंडरी मेमोरी आ जाती है, ये कैसे काम करती है, जो मानव मस्तिष्क है उसके जैसे ही काम करती है या उसके अलग जो है आपकी कार्यविधि है। उसके अलावा हम बात करेंगे इनपुट डिवाइसेस की, जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के इनपुट डिवाइसेस और क्या क्या वो काम करती है वो हम देखेंगे। साथ ही हम आउटपुट डिवाइसेस के बारे में बात करेंगे, जिसके अंतर्गत मॉनिटर, प्रिंटर और जो प्रोजेक्टर होता है और वर्तमान में जो भी आउटपुट डिवाइसेस है उन सभी के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। फिर बात आ जाती है संचार की, जिसके अंतर्गत आपका कंप्यूटर नेटवर्क आ जाएगा। कंप्यूटर नेटवर्क के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें आती है, संचार, कम्युनिकेशन क्या होता है, डेटा कम्युनिकेशन, उसके बाद टोपोलॉजी, इंटरनेट, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो इतनी जितनी भी चीज़ें हम पढ़ेंगे वो पढ़ने वाले हैं एक ही कंप्लीट वीडियो में। तो आपके लिए जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो आप विस्तार से शुरू से लेकर एंड तक आप ध्यानपूर्वक इसे पढ़िए, एक दो बार इसका रिवीजन कीजिए ताकि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाए। और शुरुआत में ही मैं बोल देता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं, नोटिफिकेशन है, वो आपको मिलते रहे। और वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि जो है लोगों को पता भी चले और आपको क्या फीडबैक देना है वो भी आप कमेंट में बता सकते हो। वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि आने वाले जो भी वीडियोज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट लेकर आऊँ। तो चलिए जो है हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखते रहिए। Fundamentals of computer and IT, यानी कि कंप्यूटर की आधारभूत चीज़ों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो आपको जो है सबसे पहले देखने को मिलेगा कंप्यूटर। कंप्यूटर एक प्रकार का सिस्टम है। अब सिस्टम क्या होता है, तो देखिए, जिस प्रकार आपने कोई कंपनी देखा होगा, कोई संस्था देखा होगा, तो कोई भी संस्था में अलग-अलग यूनिट होती है। अलग-अलग यूनिट बोले तो अलग-अलग इकाइयाँ होती है। जैसे उदाहरण के लिए हम बोल देते हैं कंपनी है। कंपनी में आप देखोगे तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग होता है, यानी कि जो उत्पादन करता है। उसके बाद आपको मार्केटिंग वाला देखने को मिल जाएगा, उसके बाद आपको सेल्स वाला मिल जाएगा, साथ ही आपको फाइनेंस वाला मिल जाएगा। तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट होती है, यानी कि अलग-अलग इकाइयाँ मिलकर क्या करती है, कंपनी को चलाती है।
परंतु इन सभी इकाइयों का एक काम होता है जो कंपनी को लाभ पहुंचाने का होता है। इसका मतलब एक पर्टिकुलर इसका उद्देश्य होता है। तो कंपनी को हमने बोल दिया एक सिस्टम। उसी प्रकार कंप्यूटर में हम देखेंगे तो हार्डवेयर एक अलग इकाई है, सॉफ्टवेयर एक अलग इकाई है, यूज़र एक अलग इकाई है। तो ये अलग अलग इकाइयाँ होने के बावजूद कंप्यूटर का एक निश्चित उद्देश्य को फॉलो करती है। कंप्यूटर का निश्चित उद्देश्य क्या है कि यूज़र जो भी, मतलब हमारे द्वारा जो भी उसको काम दिया जाएगा, जिसे हम इनपुट बोलते हैं, उसे वो क्या करेगा, प्रोसेस करेगा और उसको आउटपुट के रूप में प्रदान करेगा। तो हम यहाँ सिंपल बोल सकते हैं कि कंप्यूटर एक निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अलग-अलग इकाइयों की सहायता लेता है और आउटपुट प्रदान करता है। तो इसलिए हम कंप्यूटर को बोल देते हैं सिस्टम। क्या बोल देते हैं? Computer system. आप कंप्यूटर सिस्टम क्यों बोलते हैं, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। इन इकाइयों के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा, जैसे स्पीकर आप देख सकते हैं जिसके थ्रू आप मुझे सुन पा रहे हैं, ठीक है। प्रिंटर आप देख सकते हैं जिसके थ्रू आप कागज़ पर जो है आउटपुट प्राप्त करते हैं। मॉनिटर जिसमें आप स्क्रीन पर देख पाते हैं, जैसे मोबाइल की देखें तो मोबाइल में आप स्क्रीन पर देखते हैं। मॉनिटर जो कंप्यूटर के थ्रू आउटपुट दिखाता है। बेस यूनिट जो सीपीयू कहलाता है, यानी कि कैबिनेट होता है, उसके अंतर्गत आपको विभिन्न चीज़ें मिल जाती है जो प्रोसेसिंग के लिए जिम्मेदार होती है। उसके बाद इनपुट डिवाइसेस जिसमें माउस कीबोर्ड आ जाता है, तो ये चीज़ें भी आपको मिल जाती है। तो ये सभी इकाइयाँ मिलकर एक निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए काम करती है, यानी कि इनपुट एक्सेस करेगी, प्रोसेस करेगी और आउटपुट प्रदान करती है यूज़र को। तो इसलिए हम इसे कंप्यूटर सिस्टम बोल देते हैं। तो कंप्यूटर सिस्टम आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं कंप्यूटर सिस्टम के अंतर्गत आपको देखने को मिला हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूज़र। देखिए ये जो कंप्लीट नोट्स है वो आप, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पर, और बात वेबसाइट जो है, देखिए आप वेबसाइट में जाओगे तो वेबसाइट में भी आपको ये नोट्स मिल जाएगी, तो उसमें भी जाकर आप देख सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं कंप्यूटर के अंतर्गत जब हमने बात किए थे आईपीओ की। आईपीओ का मतलब हो जाता है इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट, यानी कि ये तीनों स्टेप से मिलकर ही कंप्यूटर काम करता है। मतलब सबसे पहले यूज़र के द्वारा क्या दिया जाता है, कोई ना कोई निर्देश, यानी कि आप टाइप कर सकते हो, आप माउस के थ्रू निर्देश दे सकते हो, आप पेन के थ्रू दे सकते हो, जॉयस्टिक के थ्रू, या जैसे भी। तो हम जब भी कंप्यूटर में कोई ना कोई निर्देश देते हैं तो उसे हम इनपुट बोलते हैं। क्या बोल देते हैं? इनपुट। और इनपुट देने के लिए हम कोई ना कोई डिवाइस की ज़रूरत हमें पड़ती है, उन्हें हम बोल देते हैं इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। तो इनपुट डिवाइसेस में आपकी माउस आ जाती है, कीबोर्ड आ जाती है, स्कैनर आ जाता है, जॉयस्टिक है, माइक्रोफोन है, वेब कैमरा है, जैसे आपका सेल्फी कैमरा होता है वैसे वेब कैमरा है जिसके थ्रू आप मुझे देख पा रहे हैं, माइक्रोफोन जिसके थ्रू आप मेरी आवाज़ जो है रिकॉर्ड हो रही है और आप जो है स्पीकर के थ्रू सुन पा रहे हैं। अब जब भी इनपुट देने के बाद जो है बात आती है कि जो इनपुट है वो कहाँ गया, तो जब भी हम यहाँ पे इनपुट दिए हैं कोई भी डिवाइस के थ्रू, तो वो इनपुट कहाँ गया, इस मशीन में।
इस मशीन में आपको चीज़ें मिल जाती क्या, मुख्य रूप से चीज़ मिल जाती जिसका नाम है सीपीयू। सीपीयू को हम बोल देते हैं प्रोसेसर, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अभी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या करती है, जो भी हमने इनपुट दिया उसको प्रोसेस करने का काम करती है, यानी कि जो हमने रॉ मटेरियल दिए उसको व्यवस्थित करने का काम कौन करती है, यह प्रोसेसिंग यानी कि सीपीयू। सीपीयू प्रोसेस कर देता है, उसके बाद हमें प्राप्त होता है। तो प्राप्त कैसे होता है, आउटपुट के थ्रू। अब आउटपुट के थ्रू कैसे प्राप्त होगा भाई, इसके लिए भी डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। क्या ज़रूरत पड़ती है, डिवाइस, यानी हम सिंपल बोल सकते हैं आउटपुट डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। मुख्य रूप से मॉनिटर, जिसके थ्रू हम देख पाते हैं स्क्रीन पर, और एक होता है कागज़ पर प्रिंट आता है जिसे हम आउटपुट बोल देते हैं, यानी कि हार्ड कॉपी आउटपुट। तो soft copy output, hard copy, इसके बारे में और बात करेंगे बाद में, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें मिलकर यहाँ पे कंप्यूटर की प्रोसेस, मतलब जो कंप्लीट प्रक्रिया है वो चलती है। कौन कौन सी, इनपुट है, प्रोसेस है और आउटपुट है, जिसके थ्रू हमको जो है कंप्लीट हमारा आउटपुट देखने को मिल जाता है। आगे चलते हैं, कंप्यूटर एक प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। एक आपने सुना होगा इलेक्ट्रिकल और एक सुना होगा इलेक्ट्रॉनिक। तो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक में क्या अंतर होता है? इलेक्ट्रॉनिक मतलब जहाँ पे सेमीकंडक्टर का यूज़ होता है। अब सेमीकंडक्टर आपने पहली बार सुना होगा, तो सेमीकंडक्टर का मतलब हो जाता है जो सिलिकॉन की बनी होती है, आईसी वगैरह जो भी है। जैसे टीवी आपकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, आपकी जो कंप्यूटर है वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, रेडियो है, या जितनी भी प्रकार की डिवाइसेस है जो डीसी वोल्ट से चलती है, मतलब पावर सीधे उसमें नहीं जाता है। जैसे मान लो आप आ, कोई हार्डवेयर की दुकान में जाओगे या ट्रांसफार्मर आप देखोगे, जैसे ट्रांसफार्मर है तो ये इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, इलेक्ट्रिकल्स है। इलेक्ट्रिकल्स कैसे भाई, सिंपल है, ये बड़े बोल्ट पर काम करता है। और जितनी भी मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, टैबलेट है या टीवी है, ये सब डिवाइसेस कैसे काम करती है, डीसी वोल्ट पे, यानी कि छोटे वोल्ट पर काम करती है। तो उसे हम बोल देते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, यानी सेमीकंडक्टर पे काम करती है। यूज़र से इनपुट लेती है, डाटा के फॉर्म में प्रोसेस करती है और रिजल्ट हमको प्रोवाइड कराती है। जैसे हम जूस बनाना है तो हमको इनपुट देना होता है कि नहीं, रॉ मटेरियल देखिए इस प्रकार से रॉ मटेरियल को ग्राइंडर के थ्रू हम क्या करते हैं, इसको ग्राइंड करते हैं और उसके बाद इसको एक ग्लास में निकाल लेते हैं, यानी कि इन सभी चीज़ों का मिक्स कहाँ मिला है, आउटपुट, जिसे हम जूस बोल देते हैं। उसी प्रकार यूज़र रॉ मटेरियल देता है, इनपुट प्रोसेसिंग होती है और आउटपुट हमें व्यवस्थित तरीके से मिल जाता है, जो हमारे लिए यूज़फुल होता है। तो हम सिंपल बोल सकते हैं, जैसे हम यहाँ चलें तो यहाँ हमको देखने को मिल जाता है, जब हम इनपुट देते थे तो इनपुट में हमने क्या दिया, मान लो रॉ मटेरियल, और रॉ मटेरियल को हम बोल देते हैं डाटा। क्या बोल देते हैं, डाटा। और डाटा क्या होता है, विभिन्न आंकड़े या विभिन्न जो जिन पर हम गणनाएं करना चाहते हैं वो डाटा कहलाता है। डाटा रॉ मटेरियल होता है जो इनपुट के थ्रू दिया जाता है। प्रोसेस करने के बाद डाटा को किस में बदला जाता है, डाटा को इन्फॉर्मेशन में बदला जाता है। मान लो डाटा आउटपुट के रूप में हमें प्राप्त हो गया है तो वो कैसा होगा, वो इन्फॉर्मेशन होगी। तो ये कहलाता हमारा क्या, आईपीओ, यानी कि रॉ डेटा को इन्फॉर्मेशन में बदलने का काम कौन करेगा, कंप्यूटर करेगा, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ जूस बनता था, उसी प्रकार कंप्यूटर हमारा डेटा प्रोसेसिंग कर सकता है, जैसे हमने अभी बात की, डेटा को स्टोर भी कर सकता है, क्योंकि इसके अंतर्गत हमारी जो है Memory भी होती है। Memory क्या होती है आगे हम विस्तार से सारी चीज़ें देखने वाले हैं। डेटा को वापस हम देख भी सकते हैं, जैसे मोबाइल में आप फ़ोटो खींचते हो, फ़ोटो खींच के स्टोर भी हो जाती है, आपके पास में एक सौ अट्ठाईस जी बी Memory होगी, दो सौ छप्पन होगी या एक्स वाई जेड जो भी होगी, पर Memory होती है। उस Memory में हम डेटा को स्टोर कर लेते हैं और उसको बाद में हम निकाल कर देख भी सकते हैं, सुन सकते हैं या जैसा भी। तो डेटा को निकाल कर फिर से देखना डेटा रिट्राइवल कहलाता है। डेटा को स्टोर करना मतलब डेटा उसको सेव करना, प्रोसेसिंग मतलब जैसे मान लो फोटो को आपने कैप्चर करे, प्रोसेसिंग होकर स्टोर हो गई, तो ये कहलाता है। इसके अलावा इसमें हम डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट एम एस वर्ड में हम तैयार कर सकते हैं, ईमेल क्रिएट कर सकते हैं, भेज सकते हैं इंटरनेट के थ्रू, गेम्स खेल सकते हैं। इसके अलावा आप ब्राउजिंग कर सकते हो इंटरनेट में, साथ ही आप एक्सेल सीट काम कर सकते हो, विभिन्न प्रकार के एम्प्लॉय को मैनेज कर सकते हो। या इसके अलावा आप प्रेजेंटेशन जो आप किसी को दर्शाना चाहते हो, भाई बहुत सारे कंटेंट है, कंपनी के आप हेड हो, लीडर हो, तो आप अपने एम्प्लॉइयों को ट्रेनिंग देना चाहते हैं, कस्टमर के आगे कोई प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं, तो वो भी हम इसमें बना सकते हैं। वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, जैसे बहुत सारे वीडियो आप देखे होंगे, वो वीडियो एडिटिंग कहलाती है, मतलब आप रील, शॉर्ट या फिर बड़े वीडियो, ट्यूटोरियल वीडियो, सारी चीज़ें हम कंप्यूटर में कर सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी होगी कंप्यूटर की। आगे ये बेसिक थ्योरी लिखी है, ये सिर्फ आपके पढ़ने की है। आप एक बार, एक दो बार वीडियो को अच्छे से देखिए और उसके बाद ये जो नोट्स है उसको पढ़ लेना। नोट्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको कहाँ पे, एक तो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम में, एक मिल जाएगी आपको वेबसाइट में, तो दोनों में से कहीं भी आप इसे ढूंढ सकते हैं, सर्च कर लेना, तो सर्च करने पर आपको मिल जाएगी बेसिक कंप्यूटर या Fundamentals of Computer के नाम से। आगे चलते हैं। देखिए कंप्यूटर जो है, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति कंप्यूट से हुई है। कंप्यूट का मतलब हो जाता है गणना करना। इसका मतलब सबसे पहले गणना करने के लिए इसका यूज़ किया जाता था, परंतु आज वर्तमान में देखें तो क्या कंप्यूटर सिर्फ गणना करता है कि नहीं? कंप्यूटर जितने भी काम है सारे काम करने के लिए सक्षम है, मतलब हर जगह वर्सेटाइल हम बोल सकते हैं। वर्सेटाइल मतलब कंप्यूटर एक जगह तक सीमित नहीं रहा है, हर जगह, चाहे वो टिकट बुकिंग हो, चाहे वो ऑफिस हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे ट्रेडिंग हो, चाहे ट्यूटोरियल पढ़ाने वाला टीचर हो, जैसे मैं आपको पढ़ाता हूँ, मैं भी कंप्यूटर के थ्रू ही आपको पढ़ाता हूँ। तो सिंपल सी बात है, गणना करने तक सीमित नहीं रहा है, पर शुरुआत कहाँ से हुई है? गणना से। तो कंप्यूट शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई थी, जिसका काम था गणना करना, यानी कि कंप्यूट जो है एक प्रकार से हम कैलकुलेटर बोल सकते थे शुरुआती तौर पर। आगे भी बारे बात करेंगे। इसके अलावा इसका जो क्षेत्र है सीमित ना रहकर वर्सेटाइल हो गया, यानी कि विस्तृत हो गया, हर जगह ये फैल चुका है। इसके अंतर्गत हाई स्टोरेज कैपेसिटी, स्पीड है, ऑटोमेशन है, कैपेसिटी, इसके अलावा एक्यूरेसी है, वर्सेटाइलिटी है, उसके बाद रिलायबिलिटी, ये सारी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। साथ ही कम समय में अधिक काम करने के लिए सक्षम है, इसलिए हम कंप्यूटर का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं।
कंप्यूट की अगर बात करें तो कंप्यूट आप सीधे अपने हिसाब से मतलब निकाल सकते हैं। कंप्यूट यानी कि सी का मतलब कैलकुलेशन हो जाएगा, ओ का मतलब ऑपरेटिव, एम का मतलब मैकेनिक्स, इसके बाद पी का मतलब प्रोसेसर, प्रोसेसिंग या प्रोसेसर, ठीक है, यू का मतलब यूजफुल, टी का मतलब थिसारस यानी कि मीनिंगफुल या शब्दकोश बोल सकते हैं, ई का मतलब एक्सटेंसिव। और इन मतलब को भी आप देख सकते हैं। ये कोई एग्जैक्ट मतलब आप ऐसा बोले कि विधि का विधान नहीं है, ये तो एक मीनिंग निकाला गया है हमारे समझने के लिए। अब बात करते हैं कंप्यूटर के ब्लॉक डायग्राम की। ब्लॉक डायग्राम होता क्या है? आपने मानव का स्केलेटन सिस्टम सुना होगा, यानी कि कंकाल तंत्र, मानव का कंकाल तंत्र आपने सुना होगा, या फिर मानव का पाचन तंत्र आपने पढ़ा होगा। तो मानव के पाचन तंत्र को पढ़ते समय आपको ये चीज़ पता चलती होगी कि हम किस प्रकार खाना जाता है, किस प्रकार प्रोसेसिंग होती है, ये सारी चीज़ें जो डायग्राम है वो बनाया जाता है। उसी प्रकार कंप्यूटर किस प्रकार वर्किंग करता है, उसकी वर्किंग को एक डायग्राम में बनाया जाता है, उस डायग्राम को ब्लॉक डायग्राम ऑफ कंप्यूटर बोला जाता है। तो कंप्यूटर मुख्य रूप से हम देखें, हमारे पास में रॉ डेटा है, भाई जिस डेटा पर हमको काम करना है उसको हमने टाइप कर दिए, टाइप करे तो वो इनपुट हुआ, वो कैसे गया? इनपुट के तौर पर। और इनपुट के लिए इनपुट डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ी, भाई माउस है, कीबोर्ड है और एक्स्ट्रा चीज़ें हो सकती है। जब ये इनपुट के तौर पर गया तो वो कहाँ जाता है? कंप्यूटर में एक मेमोरी होती है जिसका नाम है मेन मेमोरी, और इस मेन मेमोरी को हम बोल देते हैं रैम। क्या बोल देते हैं? रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। विस्तार से आगे पढ़ने वाले इसके लिए। तो हम सीधे हम यहाँ पे बात करें तो रैम में जितना भी डाटा हमने दी है वो स्टोर होता है लाइन बाय लाइन, ठीक है, सीक्वेंस में। अब क्या बात होती है, देखिए यहाँ पे कंट्रोल यूनिट है, तो कंट्रोल यूनिट जो है ये निर्धारित करता है कि मेन मेमोरी में रखा गया डाटा कहाँ जाना चाहिए प्रोसेसिंग के लिए, तो वो प्रोसेसिंग के लिए चले जाता है। और प्रोसेसिंग के लिए जहाँ जाता है उसे हम बोल देते हैं अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, यानी कि हम सिंपल शॉर्ट में बोले तो ए एल यू इसे हम बोल देते हैं, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अब ये जितनी भी गणनाएँ होती है, जैसे आपको कंप्यूटर में दो संख्याओं को जोड़ना है तो जोड़ने से रिलेटेड गणनाएँ ए एल यू करता है। अगर आपको तुलनात्मक अध्ययन करना है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट क्यों बोला गया है, गणितीय और सांख्यिकी गणनाएं सभी कौन करता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। और जो भी काम हो रहा है सीपीयू के अंतर्गत कैबिनेट में या सीपीयू में, उसको कंट्रोल कौन करता है, कंट्रोल यूनिट। इसलिए इसे कंट्रोल यूनिट यानी कि सीयू बोल दिया जाता है। और जितने भी डाटा इंस्ट्रक्शन हमने दिए हैं वो कहाँ स्टोर होता है, मेन मेमोरी में। अब बात आती है कि सिर्फ यही काम चलेगा क्या, नहीं, जो भी प्रोसेसिंग होती है वो हमको दिखाई देती है ना, तो दिखाई कहाँ से देगी, आउटपुट के तौर पर। और सबसे पहली जो डिवाइस होती है उसका नाम है मॉनिटर। मॉनिटर के थ्रू हमको दिखाई देती है। साथ ही अगर मॉनिटर में सही लगता तो हम प्रिंट निकाल लेते हैं प्रिंटर के थ्रू। तो मतलब इस सारे काम को कंट्रोल कौन कर रहा है, कंट्रोल यूनिट। और इस मॉनिटर में आउटपुट जो दिखाई देता है उसको हम क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। सेव करने का मतलब सुरक्षित रखना भविष्य के लिए। तो सेव करके रखने का काम कौन करता है, सेव करके रखने का काम करता है ये ऑक्सिलरी स्टोरेज। ऑक्सिलरी स्टोरेज का मतलब हो जाता है सेकेंडरी या सहायक मेमोरी, जो यहाँ पे जो काम हुआ है उसको परमानेंट स्टोर करती है। तो हमने यहाँ बात की मेन मेमोरी यानी प्राइमरी मेमोरी हम बोल देते हैं, और एक बात की सेकेंडरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी में जो डाटा होता है वो परमानेंट नहीं होता है, यानी कि लाइट है, यानी कि लाइट अभी है, बिजली ऑन है, कंप्यूटर चालू है, तब तक इसमें डाटा स्टोर है। और अगर आपने बिजली चली गई या कंप्यूटर बंद कर दी तो इसका डाटा डिलीट हो जाएगा। परंतु अगर आपने सेकेंडरी मेमोरी, ऑक्सिलरी स्टोरेज, जैसे आप बहुत सारे स्टोरेज सुने होंगे, एसएसडी सुने होंगे, सॉलिड स्टेट ड्राइव आज की डेट में ट्रेंडिंग में है, ठीक है। ये इस डिवाइस को यानी कि स्टोरेज को लेना बहुत ज़रूरी है ताकि कंप्यूटर हमारा तेज़ चले। इसके पहले जो टेक्नोलॉजी थी वो हार्ड डिस्क ड्राइव थी और उसके पहले जो थी फ्लॉपी डिस्क। तो ये सब सेकेंडरी स्टोरेज के कैटेगरी में आ जाती है। आपने CD, DVD, memory card, pen drive ये सब सुना होगा, सभी सहायक स्टोरेज होती है। तो यहाँ पे आपको जिस प्रकार कंप्यूटर काम करता है वो हमने यहाँ पे बात की। इसके लिए हम एक और डायग्राम की सहायता लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको एक और डायग्राम दिखता है। हमने बात की थी इनपुट डिवाइसेस की। इनपुट डिवाइसेस में हम डाटा इनपुट देते हैं, अब वो मेन मेमोरी में जाता है। पर एक चीज़ बताइए, यहाँ पे हम इनपुट दे रहे हैं यानी कि हम इंसान हैं, और ये तो ठहरा बेचारा मशीन। मशीन मतलब जो खुद सोचने समझने योग्य या हमारी भाषा नहीं समझता है। तो इंसान और मशीन की भाषा में क्या होगा, दिक्कत होगी। तो उसके बीच में कम्युनिकेशन कौन करता है, एनकोडर। एनकोडर क्या करता है, हमारे द्वारा जो भी डाटा दिया गया है उसको परिवर्तित करेगा यानी कि ट्रांसलेट करेगा और यहाँ कंप्यूटर में स्टोर करेगा। अब यहाँ सारी चीज़ें प्रोसेस हो जाती है। प्रोसेस होने के बाद जब हमको आउटपुट दिया जाता है तो वो हमारी भाषा में यानी कि हमारे समझने योग्य भाषा में दिया जाता है। तो वो कौन बताता है, मतलब मशीन। मशीन भाषा को फिर डिकोडर के माध्यम से हमारी भाषा में बदला जाता है। तो दो चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली आपको। एक चीज़ और देखते हैं, देखिए मेन मेमोरी में जब हमारा डाटा स्टोर होता था तो वो सीक्वेंस में होता था। तो अब एक साथ कंट्रोल यूनिट उसको एएलयू में ट्रांसफ़र कर देगा कि नहीं। जैसे मान लो एक हॉस्पिटल में एक डॉक्टर है और डॉक्टर के पास पूरे पूरे पेशेंट एक साथ चले जाए तो क्या होगा, दिक्कत होगी। तो इसलिए क्या होता है, एक एक करके जाते हैं। पर पेशेंट तो एक साथ बैठे रहते हैं ना, तो वो कहाँ बैठे रहते हैं, मान लो वहाँ पर रिसेप्शनिस्ट के पास वेटिंग रूम रहता है, उसी प्रकार यहाँ पे हमारी रैम रहती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो यहाँ स्टोर है और एक एक करके कौन ले जाने का काम करता है, कैश मेमोरी। मतलब ये भी एक प्रकार की मेमोरी है अस्थाई, जो क्या करती है, एक एक इंस्ट्रक्शन को लेकर जाती है कंट्रोल यूनिट के थ्रू एएलयू में, ठीक है। अब एक चीज़ और होती है कि यहाँ पे जो रैम है वो का, फास्ट काम करेगी या कैश। तो आप बताइए मुझे, जो प्राइमरी मेमोरी है वहाँ पे ढेर सारा डाटा स्टोर है तो वो स्लो काम करेगी। कैश आपका जो है एक एक करके डाटा ले जाती है, एक एक इंस्ट्रक्शन, इसलिए वो फास्ट काम करेगी। अब एएलयू ने जो भी प्रोसेसिंग करा है, इसको ज़रूरत होती है कि समय समय पे कुछ प्रोसेसिंग करके थोड़ी देर के लिए स्टोर करके रखे। तो इसके पास भी अपनी खुद की मेमोरी होती है जिसे हम बोल देते हैं रजिस्टर। क्या बोल देते हैं, रजिस्टर बोल देते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है रजिस्टर के बारे में देखने को मिलेगा, मतलब एएलयू के पास अपनी खुद की मेमोरी होती है जिसको हम क्या बोल देते हैं, रजिस्टर या बफर मेमोरी। उसके बाद हमको आउटपुट यहाँ पे दिखाई देता है, मतलब ज़रूरत पड़ने पे आउटपुट दिखाई देता है, और हमको जो है स्टोर करना है तो स्टोर करके भी हमको दिखाई देता है, ठीक है।
तो ये ब्लॉक डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं, हम यहाँ पे आगे देखेंगे कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर जो है ब्लॉक डायग्राम। तो ब्लॉक डायग्राम में आपको इनपुट डिवाइसेस समझ में आ गई, दूसरा आपको सीपीयू समझ में आ गया जिसे हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं। इसके अंतर्गत आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। सीपीयू में आपको एएलयू मिल जाता है, कंट्रोल यूनिट मिल जाती है और इसकी खुद की मेमोरी होती है जिसे हम बफर मेमोरी या रजिस्टर बोल देते हैं। आगे इसके बारे में और बात करेंगे। इसके अलावा आपको मेमोरी यानी रैम आपने समझ लिए जो कि रिसेप्शनिस्ट का काम करती है, जिस प्रकार हॉस्पिटल में होता है उसी प्रकार कंप्यूटर में ये काम करती है, सारे डाटा को स्टोर करके अपने पास रखती है सीक्वेंस में। उसके बाद स्टोरेज डिवाइस जो परमानेंट स्टोर करती है, ऑक्सिलरी डिस्क हमने देखें, आउटपुट जो मॉनिटर और प्रिंटर आउटपुट देता है। अब हम बात करेंगे किसकी, भाई कैबिनेट के अंतर्गत आपको एक और चीज़ देखने मिल जाती है जिसका नाम है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड क्या होता है, एक एक्सपेंशन स्लॉट होता है जहाँ पे ये सारी चीज़ें जुड़ी होती है। इसको हम आगे और डिस्कस करेंगे अच्छे से। इसके अलावा एक्सपेंशन कार्ड क्या होता है, मान लो आपको ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत है तो मदरबोर्ड में आप अलग से लगाते हो, नेटवर्क कार्ड की ज़रूरत है, साउंड कार्ड की ज़रूरत है, तो आप मदरबोर्ड में जो भी अलग से कार्ड लगाते हो उसे हम बोल देते हैं एक्सपेंशन कार्ड। पावर सप्लाई, आप मेन पावर सप्लाई देते हो और वहाँ से पावर हमारे कंप्यूटर में आता है, तो उसको मैनेज कौन करता है, ये पावर सप्लाई यूनिट जिसे हम एस एम पी एस बोलते हैं, यानी कि स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। एक यू पी एस भी होता है, तो यू पी एस क्या होता है, यहाँ पे अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, इसका मतलब अगर बिजली में कोई प्रॉब्लम हो या फ्लक्चुएशन हो तो सभी को कंट्रोल ये करता है। इसके अलावा हार्डवेयर की बात करें तो कंप्यूटर में हार्डवेयर ऐसे पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम छू सकते देख सकते हैं, जैसे कि प्रिंटर आप देख सकते हैं, ठीक है, जो आपके सामने फिजिकल डिवाइसेस है, एस एम पी एस आप देख सकते हैं, छू सकते हैं। मॉनिटर की बात करें, उसके अलावा देखिए कीबोर्ड है, माउस है, हार्ड डिस्क है, ऑप्टिकल ड्राइव है, मदरबोर्ड है, प्रोसेसर है, रैम है, एस एम पी एस, ये सारी चीज़ें क्या कहलाती है, कंप्यूटर के हार्डवेयर कहलाते हैं। कुछ चीज़ें इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी कैबिनेट में, जैसे एस एम पी एस यहाँ जाता है, रैम आ जाती है, प्रोसेसर आ जाता है, मदरबोर्ड आ जाता है, ऑप्टिकल डिस्क, हार्ड डिस्क, तो ये सारी चीज़ें किस में आ जाती है, इस कैबिनेट में। तो ये कहलाते हैं कंप्यूटर के हार्डवेयर। तो कंप्यूटर के हार्डवेयर में मुख्य रूप से एक इनपुट डिवाइसेस होती है जो कि माउस होता है, कीबोर्ड होता है, ये सारी चीज़ें आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, जैसे ये माउस आप देख सकते हैं, माउस आपने देखा ही होगा कहीं ना कहीं ऑनलाइन में या चलाए भी होंगे। कीबोर्ड आपने देखा होगा टाइपिंग, जैसे आप मोबाइल में टाइप करते वैसे। सीपीयू जो मेन प्रोसेसिंग का काम करता है, रैम जो स्टोर करने का काम करती है, स्टोरेज डिवाइस परमानेंट स्टोर करती है। आउटपुट डिवाइस की बात करें तो आउटपुट डिवाइस जो होती है आपकी यूज़र को आउटपुट प्रदान करती है। मदरबोर्ड एक्सपेंशन स्लॉट होता है, उसके बाद एक्सपेंशन कार्ड उसमें अटैच किए जाते हैं। Power supply, cooling system, fan देखे होंगे आपने सीपीयू में या लैपटॉप में फ़ैन घूमते रहते हैं, वो कहलाते हैं कूलिंग सिस्टम।
यहाँ देखिए आपको ये इसके अंतर्गत देखोगे तो फ़ैन है, ऑप्टिकल ड्राइव यहाँ देख सकते हैं, हार्ड डिस्क है, मदरबोर्ड, ये जो बड़ा सा जो एक्सपेंशन चिप दिखती है वो मदरबोर्ड। फिर उसके बाद पावर सप्लाई एंड फ़ैन आप देख सकते हैं। पीछे आपको जितने भी पोर्ट देखेंगे वो कनेक्टर्स कहलाते हैं। इसके अलावा एक्सपेंशन स्लॉट भी आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। चलिए आगे यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कैबिनेट में कौन-कौन से पार्ट होते हैं, वो हमने अभी यहाँ देखे हैं। जैसे मदरबोर्ड है, सीपीयू है, रैम है, हार्ड डिस्क है या एसएसडी है, पावर सप्लाई एसएमपीएस है, वीडियो कार्ड, ग्राफिक्स कार्ड बोल देते हैं, नेटवर्क कार्ड, ब्लूटूथ कार्ड या एडाप्टर हम बोल देते हैं। अब बात कर लेते हैं हम किसकी, मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड आपको इतना बड़ा जो प्लेट है जो सीपीयू में रहता है या फिर आप देखोगे मतलब कैबिनेट में रहता है, कैबिनेट के अंदर ये फिट रहता है, जिसमें देखिए पीछे की साइड आपको कंप्लीट पोर्ट देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको जो है पी एच टू जो पोर्ट है जिसमें कीबोर्ड माउस फंसते थे पहले। फिर उसके बाद आपको बी जी ए पोर्ट देखने को मिल जाएगा, यू एस बी मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए पैरेलल पोर्ट है जिसमें प्रिंटर भी अटैच किया जाता था पहले। ईथरनेट पोर्ट है, लैन कार्ड मतलब यहाँ पे होता है, लैन केबल अटैच होती है, यूएसबी और एक्स्ट्रा है यहाँ पे भी। कुछ साउंड से रिलेटेड पोर्ट आपको मिल जाते हैं जिसके थ्रू आप क्या करते हो, साउंड यानी माइक्रोफोन स्पीकर यहाँ से कनेक्ट कर पाते हो। एक बैटरी मिल जाती है जो डेट एंड टाइम की सेटिंग को या जो आपकी सीमोस सेटिंग को स्टोर कर कर रखती है, इसलिए सीमोस बैटरी उसे बोल देते हैं। उसके अलावा बहुत सारे रजिस्टर है, देखिए यहाँ पे चिप वगैरह लगी होती है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये हो जाता है आपका हीट सिंक। ये हीट सिंक हो जाता है तो हीट सिंक क्या करता है, हीट सिंक आपकी जितनी भी हीट होती है मदरबोर्ड में या जो भी सिस्टम में, उसको सिंक करने का काम करता है, यानी कि एग्जॉस्ट का काम करता है। उसके अलावा यहाँ जो है आपका सीपीयू प्रोसेसिंग डिवाइस जो प्रोसेसर होता है वो अटैच किया जाता है। बाकी यहाँ पे आपकी जो है रैम अटैच की जाती है। रैम मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, दो स्लॉट दिए रहते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे चार, यहाँ पे चार लगा सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पे आठ, यहाँ पे आठ लगा सकते हैं। पर ध्यान रहे जब भी आप यहाँ पे असेंबल करवाओगे तो दोनों स्लॉट में बराबर मेमोरी होना चाहिए, या तो एक ही स्लॉट में लगा लो, पर फ्लक्चुएशन होगा तो दिक्कत होगी। इसके अलावा पावर कनेक्टर यहाँ पे देखने को मिल जाता है, एस एम पी एस से जो पावर आता है वो यहाँ पे आ जाता है। अब इसके अलावा ये आप देखोगे तो ये देखिए एक्सपेंशन स्लॉट दिखेंगे। एक्सपेंशन स्लॉट बोले तो यहाँ पे पाँच दिख रहा है। मान लो एक में आपने ग्राफिक्स कार्ड लगा दिए, एक में आपने नेटवर्क कार्ड लगा दिए, एक में साउंड कार्ड लगा दिए, और अलग एक्स्ट्रा भी हो सकते हैं। तो ये जो है आप सब सभी क्या कहलाते हैं, एक्सपेंशन स्लॉट कहलाते हैं, जिसमें अलग से कार्ड हम यहाँ पे अटैच करते हैं। तो ये हो गया कंप्लीट आपका मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जो है आपका एक प्रकार से बेसिक सिस्टम यूनिट है, जिसके अंतर्गत सारी डिवाइसेस कनेक्ट होती है। अगर मदरबोर्ड ना रहे तो काम यहाँ पे नहीं होगा। जिस प्रकार घर में मम्मी नहीं रहती तो सारा घर जो है बिखर जाता है, उसी प्रकार कंप्यूटर में मदरबोर्ड ना रहे तो क्या हो जाता है, सारी चीज़ें कनेक्ट नहीं हो पाएगी और कंप्यूटर हमारा काम सही ढंग से नहीं करेगा, या तो करेगा ही नहीं, ऐसा हम मान लेते हैं। मतलब एक प्रकार से सारी डिवाइसेस को आपस में जोड़कर कम्युनिकेशन कराने का काम या संचार कराने का काम कौन करता है, मदरबोर्ड करता है। ठीक है, मदरबोर्ड के अंतर्गत ये बेसिक चीज़ें हैं जो आप पढ़ सकते हैं। जैसे हम उदाहरण के रूप में लें तो मदरबोर्ड का आविष्कार उन्नीस सौ इक्यासी में आईबीएम के द्वारा शुरुआत में इसका नाम प्लानर से किया गया था। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिए ताकि आपको थोड़ा सा पता चल जाए। इसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे मेन बोर्ड इसे बोल देते हैं, मेन सर्किट बोर्ड है, एम बी भी बोल देते हैं, एम बोर्ड है, बैक, बैक प्लेन बोर्ड भी बोल देते हैं, बेस बोर्ड है, सिस्टम बोर्ड है। इसके अलावा मेन प्रिंटेड सर्किट बोर्ड जिसे हम पीसीबी बोल देते हैं। तो ये सारे नामों से इसे जाना जाता है मदरबोर्ड को। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मदरबोर्ड, जो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। मदरबोर्ड अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, तो थोड़ा सा आप ध्यान में रख सकते हैं। इंटीग्रेटेड होते हैं, non integrated, desktop motherboard, laptop और सर्वर। तो सर्वर का तो सर्वर में यूज़ किया जाएगा, लैपटॉप, लैपटॉप में, डेस्कटॉप का, नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड और इंटीग्रेटेड। तो ये अलग-अलग आपको देखने को मिल जाते हैं। अब मदरबोर्ड में जो पार्ट होते हैं उनके बारे में मैंने पहले भी बता दिए हूँ, जैसे पावर कनेक्टर जो आपने देख चुके थे, सीपीयू का सॉकेट जहाँ सीपीयू अटैच किया जाता है, इनपुट आउटपुट पोर्ट आपने पीछे देखे होंगे, देखिए सारे पोर्ट। इसके अलावा आपने बायोस, बायोस की जो सेटिंग है वो कहाँ स्टोर होती है, सीमोस में। तो सीमोस भी आप देख सकते हैं यहाँ, सीमोस मतलब कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर होता है, लिथियम सेल होता है ये 3.0 वोल्ट का। रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो मेमोरी होती है वो स्लॉट आपने देख लिया यहाँ पे, स्लॉट जहाँ अटैच किया जाता है। आईडीई कनेक्टर होता है जहाँ पे आप जो है साटा डिवाइस को कनेक्ट करते थे पहले, ठीक है। आईडीई कनेक्टर मतलब जो पैरेलल डिवाइस होती थी, और साटा कनेक्टर के लिए यहाँ साटा कनेक्टर होता है। एक्सपेंशन कार्ड स्लॉट भी हमने देख लिए, तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। स्टोरेज कनेक्टर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, यूएसबी वगैरह। को प्रोसेसर यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यूएसबी पोर्ट है, पी एच टू पोर्ट है, ये देखिए ये यूएसबी पोर्ट तो ये दिख रहा है आपको, पी एच टू ये दिख रहा है। तो ये सारे जो है मदरबोर्ड के पार्ट्स होते हैं। इसके अलावा गेमिंग के लिए भी पोर्ट होते हैं, पैरेलल पोर्ट हो सकते हैं, साउंड कार्ड के लिए पोर्ट हो सकते हैं, कम्युनिकेशन के लिए पोर्ट हो सकते हैं, डिस्प्ले कनेक्टर के लिए पोर्ट है। तो ये सब जो है मदरबोर्ड के बैकग्राउंड में सारी चीज़ें कनेक्ट हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने मदरबोर्ड के बारे में बेसिक चीज़ें जाना, हिस्ट्री आप एक बार पढ़ लेना, जैसे उन्नीस सौ इक्यासी से कहानी शुरू हुई, फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी एडवांस होते गई और आगे जाकर जो है अभी आपको सबसे ज़्यादा देखिए अभी फेमस मदरबोर्ड की अगर बात करें तो आप गूगल करोगे। गूगल कैसे भाई, गूगल में जाओगे और गूगल में बोलोगे motherboard, famous motherboard company, तो आप ऐसे कंप्यूटर मदरबोर्ड लिख सकते हैं। तो जो भी लिस्ट आएगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, और ये टास्क है आपके लिए, मतलब मैं ये पता करना चाहता हूँ कि आप गूगल चलाते हैं तो गूगल चलाते आपसे बनता है कि नहीं। बिल्कुल बनता होगा, सभी से बनता है। तो गूगल में आप बोल भी सकते हैं ना famous mother computer motherboard company, तो आप लिस्ट आएगी, लिस्ट को आपको कमेंट बॉक्स में लाकर पेस्ट करना है या लिख देना, जैसे आपकी मर्जी। आगे देखते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको लिस्ट भी दिख रही, पर आप खुद सर्च करके इसको पेस्ट करोगे। सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसके अंतर्गत आपको एएलयू अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट देखने को मिल जाती है, दूसरा कंट्रोल यूनिट, तीसरा बफर मेमोरी यानी कि रजिस्टर देखने को मिल जाता है, जो इंटेल का काफ़ी फेमस है, ठीक है। आगे चल के बहुत सारे जो इन, देखो इंटेल के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिल जा रही है। तो ईवो सीरीज़ भी आने लगी है। इसके अलावा आपको माइक्रोसॉफ्ट का कोपायलट भी आने लगा है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी आने लगी जो इंटेल को थोड़ा सा प्रसिद्धि कम कर रही है उसकी। पावर सप्लाई ये एस एम पी एस है, जिसमें पावर सप्लाई कनेक्ट होती है और ये जो है आपके कंप्यूटर में अटैच होते हैं, मतलब स्टोरेज के लिए या सी डी राइटर या जो भी चीज़ बोल दो आप, ठीक है। मतलब जो वोल्टेज है, हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम करता है कौन? पावर सप्लाई, ये एस एम पी एस। उसके बाद वीडियो कार्ड, जो हमने एक्सपेंशन कार्ड देखे थे तो वो उसमें फंसता है ये, जैसे एनवीडिया का हो सकता है। एनवीडिया जो है एक प्रकार से फेमस वीडियो मतलब वीडियो कार्ड वाली कंपनी है, जिसके अंतर्गत आपको दो चीज़ें मिल जाती है, जी टी एक्स और एक मिल जाता है आर टी एक्स, ठीक है, दोनों आपको देखने को मिल जाते हैं। अब एनवीडिया के जो बनाने वाली कंपनी, जैसे आपको ये एम एस आई भी देखने को मिल जाती है, एसूस देखने को मिल जाती है, अलग-अलग कंपनी के द्वारा जो है एनवीडिया के कार्ड बनाए जाते हैं, जो कि वीडियो यानी कि ग्राफिक्स प्रोसेसिंग या वीडियो प्रोसेसिंग में हेल्प करते हैं कंप्यूटर में, गेमिंग के लिए भी हेल्प करते हैं। नेटवर्क कार्ड की बात करें तो नेटवर्क कार्ड वायरलेस भी हो सकता है और वायर वाला भी हो सकता है, ठीक है। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड इसे हम बोल देते हैं, जैसे यहाँ ईथरनेट केबल पीछे से लैन कार्ड फंसा के या लैन केबल फंसा के हम इंटरनेट चलाते हैं, या फिर लैपटॉप में आपको लैन कार्ड फंसाने की ज़रूरत नहीं लैन केबल की, तो ये एंटीना जैसे इनबिल्ट होता है उसमें। उसके बाद ब्लूटूथ की बात करें तो ये अटैच भी हो जाता है और अंदर भी हम देख सकते हैं इनबिल्ट भी होता है लैपटॉप वगैरह में। चलिए, ये तो बात हो गई हमारी हार्डवेयर की। हार्डवेयर हमने विस्तार से यहाँ पे देख लिया, जिसके अंतर्गत हमने सीपीयू यानी कैबिनेट, कैबिनेट के अंतर्गत मदरबोर्ड और मदरबोर्ड के पार्ट्स के बारे में यहाँ पे विस्तार से पढ़ा। अब बात करते हैं कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर की। तो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर के बारे में तो हम आगे विस्तार से बात करेंगे। कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर होते क्या है, तो जब भी हम कंप्यूटर में काम कराना चाहते हैं तो हमको कुछ ना कुछ निर्देशों की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि हम सिंपल बोलें तो Computer Hardware है, हार्डवेयर को मैनेज करने के लिए हमको कोई ना कोई निर्देशों के क्रम या एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है जो इस हार्डवेयर को यूज़र के अनुसार यहाँ पर मेंटेन किया जा सके। तो आप सिंपल देखोगे तो यहाँ पर आपको देखिए जो हार्डवेयर है, सीपीयू, माउस, कीबोर्ड, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। हार्डवेयर और यहाँ पे देख लो यूज़र, तो हार्डवेयर और यूज़र के बीच में कम्युनिकेशन कौन करता है? सॉफ्टवेयर। कौन कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं? तो बेसिक आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो मुख्य रूप से कंप्यूटर को कार्य करने योग्य सक्षम बनाता है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम और अन्य चीज़ें हो सकती हैं। अब जैसे सिस्टम कैपेबल हो गया काम करने के लिए तो ज़रूरत पड़ जाती है हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार, यानी कि हमको समय समय पर अलग-अलग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आपको फ़ोटो एडिटिंग करना है तो आपको फ़ोटोशॉप की ज़रूरत पड़ेगी, वीडियो एडिटिंग करना है तो आपको प्रीमियर प्रो की ज़रूरत पड़ेगी, आपको एनिमेशन वगैरह बनाना तो आफ्टर इफेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सब क्या है, ये सब जो है आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। जैसे आपको एम एस वर्ड यानी कि आपको डॉक्यूमेंटेशन तैयार करना तो आपको एम एस वर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, आपको सीट तैयार करना तो एक्सेल की ज़रूरत पड़ेगी, आपको प्रेजेंटेशन बनाना तो आपको पावर पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी, आपको एडिटिंग करना फोटोशॉप में तो ये इसकी ज़रूरत, डिज़ाइनिंग करना, कोई पेज बनाना है तो ये अलग-अलग जो सॉफ्टवेयर है वो सब क्या है, वो सब जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की श्रेणी में आते हैं। तो इनको हम आगे और विस्तार से बात करने वाले हैं।
चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे यूज़र की। तो यूज़र, भाई मैं भी यूज़र हो सकता, आप भी यूज़र हो सकते हैं, जो कंप्यूटर चलाते हैं वो सभी यूज़र। यूज़र को दो कैटेगरी में बांटा बांटा जाता है, एक तो हो जाता है नॉर्मल यूज़र और एक हो जाते हैं स्पेशल यूज़र। नॉर्मल यूज़र वो होते हैं जो डेली वाइज पे कुछ काम करते हैं, पर स्पेशल जो होते हैं जैसे साइंटिस्ट है, इसरो के जो वैज्ञानिक है जो स्पेशल काम कर रहे हैं कंप्यूटर का उपयोग करके, वो अलग स्पेशल यूज़र कहलाते हैं। तो यहाँ पे बिना यूज़र के कंप्यूटर काम नहीं करेगा। आप बात करोगे कि भाई एआई आ गया है, नहीं तो एआई आ गया है तो एआई को चलाने के लिए भी तो यूज़र की ज़रूरत पड़ेगी ना। एआई खुद से काम करेगा क्या? नहीं, खुद से काम करेगा तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो इंसान का जो भविष्य है वो खतरे में हो जाएगा अगर एआई पूर्णतः काम करने लगा। तो इसलिए एआई को चलाने के लिए भी कहीं ना कहीं यूज़र की ज़रूरत पड़ना है। तो कितने भी कुछ हो जाए यूज़र बहुत महत्वपूर्ण होगा। यहाँ बात करते हैं हम एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर की। एप्लीकेशंस का मतलब हो जाता है कहाँ कहाँ इसके उपयोग होते हैं। तो अब हम ये बताने में तो सक्षम नहीं होंगे कहाँ कहाँ उपयोग होते हैं, पर हम कुछ ऐसी चीज़ बता सकते हैं कि हम आसपास जो देखे होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पर बता सकते हैं कि कहाँ कहाँ कंप्यूटर हम यूज़ कर सकते हैं। तो आप खुद भी बता सकते हैं, भाई सिंपल है, कंप्यूटर वर्तमान में किसी भी क्षेत्र से अछूता नहीं रह गया, यानी कि वर्सेटिलिटी हो गई है। जहाँ भी देखोगे कंप्यूटर का उपयोग होना ही होना है। पढ़ाई करने से लेकर आप पढ़ाने की बात करें या साइंटिस्ट, मतलब जो इसरो के साइंटिस्ट है, डीआरडीओ के साइंटिस्ट है, व्यापार की बात करें, ट्रेडिंग की बात करें या अन्य कोई जगह की बात करें, हर जगह कंप्यूटर यहाँ पे यूज़ होता है। साथ ही घरों में देखोगे तो शॉपिंग करने के लिए, इंटरनेट बैंकिंग के लिए या फिर किचन में भी आपको कंप्यूटर देखने को मिलेगा। ऑटोमेटेड मशीन आ गई है, टीवी में आपको कंप्यूटर मिलेगा। तो एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर को समझाना बहुत ही कठिन है, परंतु हम कुछ चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं हाउस होल्ड, यानी कि घरों में और पर्सनल यूज़ में कंप्यूटर कहाँ कहाँ यूज़ होता है। भाई सिंपल आप देखोगे तो आपको जो है अलग-अलग तरीके से यहाँ पर कंप्यूटर देखने को मिलेगा। जैसे किचन की बात करें तो किचन में आपको अलग-अलग प्रकार की जो मशीनें, वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन तो किचन का पार्ट नहीं है, परंतु फ्रिज वगैरह देख सकते हैं, माइक्रोवेव देख सकते हैं, इन सभी में इनबिल्ट कंप्यूटर आने लगा है। कार की बात करें तो कार में इनबिल्ट आपको कंप्यूटर देखने को मिल जाता है, ऑटोमेटेड कार। घरों में आपको जैसे टीवी देखने के लिए या फिर गेम खेलने के लिए, पर्सनल यूज़ रोबोट, देखिए रोबोट साफ़ सफाई कर रहा है या फिर जो भी हमारी हेल्प करता है। बैंकिंग और शॉपिंग के लिए हम कंप्यूटर का यूज़ कर सकते हैं। इनके बारे में आप थोड़ा-थोड़ा समझा सकते हैं। उसके बाद कंप्यूटर इन एजुकेशन, चाहे पढ़ाने की बात करें चाहे पढ़ने की बात करें, यहाँ तक कि कंप्यूटर को सीखने के लिए भी कंप्यूटर की आवश्यकता हो रही है। तो सिंपल सी बात है, आप अभी कंप्यूटर सीख रहे हैं मान लो, तो कंप्यूटर के थ्रू ही कंप्यूटर सीख रहे हैं ना, तो कंप्यूटर का यूज़ पढ़ने के लिए साथ ही उसको सीखने के लिए भी कंप्यूटर की आवश्यकता है, पढ़ाने के लिए भी कंप्यूटर की आवश्यकता है। तो यहाँ पे about computer, learning about computer, computer को जानने के लिए कंप्यूटर की आवश्यकता है। कंप्यूटर एज अ टीचर, अब देखिए मैं यहाँ से पढ़ा दे रहा हूँ, आप पढ़ रहे हो ना, तो किसके थ्रू पढ़ रहे हैं, मोबाइल या कंप्यूटर के थ्रू। तो कंप्यूटर एक टीचर के रूप में भी काम कर रहा है। मैं पढ़ा रहा हूँ वो ठीक है, परंतु आप तो अभी कंप्यूटर से पढ़ रहे हैं ना या मोबाइल से, तो कंप्यूटर एज अ टीचर है।
किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो हम सर्च कर लेते हैं, तो कंप्यूटर प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए यूज़ किया जाता है। Computer in training and examination, जब किसी को ट्रेनिंग देना है या कोई आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको कंप्यूटर की आवश्यकता होती है। इसके अलावा कंप्यूटर इन एंटरटेनमेंट, यानी कि मनोरंजन के क्षेत्र में कंप्यूटर की आवश्यकता देखें तो गेम खेलने के लिए यहाँ पे कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है, मूवीज़ देखने के लिए कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है, गाने वगैरह सुनना है तो भी आप उसी सुनते हो, कोई कलाकारी पेंटिंग करना है, ड्राइंग करना है, कुछ स्केच वगैरह बनाना है तो आप किसके थ्रू बना रहे हो, कंप्यूटर के थ्रू। तो ये सारी चीज़ें जो है इंटरटेनमेंट की श्रेणी में आ जाती है। देखिए अब बात करते हैं कंप्यूटर इन साइंटिफिक रिसर्च। तो साइंटिफिक रिसर्च की बात करें तो आज की डेट में आप देखोगे इसरो तो आप जानते होंगे, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पे हमारे रॉकेट वगैरह लॉन्च किए जाते हैं, उपग्रह वगैरह बनाए जाते हैं, चंद्रयान या फिर हम बोले तो जो आपका गगनयान है, मतलब जितने भी जो हमारे एक प्रकार से रिसर्च किए जाते हैं किसके अंतरिक्ष के क्षेत्र में, तो वो किए जाते हैं इसरो के द्वारा। तो वहाँ पर भी हमको किसकी ज़रूरत पड़ रही है, कंप्यूटर की। एक और होता है डीआरडीओ, ठीक है। चलिए डीआरडीओ का फुल फॉर्म बताइए और डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है। इसके द्वारा मिसाइल लॉन्चिंग की जाती है, मिसाइल वगैरह बनाई जाती है, तो ये भी किसकी सहायता से बनाई जाती है, कंप्यूटर के थ्रू। और हम बात करें तो मेडिकल क्षेत्र में भी हम इसका उपयोग देख सकते हैं कंप्यूटर का। मतलब एक इंसान के अंतर्गत क्या बीमारी है, पूरा का पूरा इंसान मशीन में घुस जाता है और पूरी बीमारी पता चल जाती है, तो ये तो चमत्कार हुआ ना। तो कंप्यूटर जो है इंसान की आयु बढ़ाने में भी मदद कर रहा है, दीर्घ आयु बनाने में मदद कर रहा है। जब एक ज़माना था जब बीमारी का पता नहीं चलता था और इंसान की डेथ हो जाती थी, पर आज की डेट में तो इंसान हर महीने चेकअप हो रहा है, हर दिन मतलब जो है कुछ ना कुछ यहाँ पे बीमारी है तो फटाफट पता चल जाती है। तो यहाँ पे जब पता चल जाती है तो उसका प्रिकॉशन यानी कि उसका बचाव भी किया जा सकता है, तो बचाव किया जा सकता है तो दीर्घायु तो बनना ही है। देखिए यहाँ पे कैट स्केटिंग स्कैनिंग होती है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल, यहाँ पे नर्सिंग की सहायता, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे, अलार्म वगैरह आप जो है ईसीजी मशीन देखे होंगे जो पल्स वगैरह दिखाती है ऐसे धड़कनों की जो भी है। कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आप इंटरनेट चलाते हो, इंटरनेट चलाते हो तो उसमें भी आपको कंप्यूटर की आवश्यकता है। इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस व्यापार चला रहे हो तो उसमें भी आपको कंप्यूटर की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमने देखे जो कि कंप्यूटर के एप्लीकेशन कहलाते हैं। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। तो आप थोड़ा मोटा मोटा नॉलेज इस प्रकार रख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं अब कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स की, यानी कि कंप्यूटर की विशेषताएं क्या क्या हो सकती है। तो देखिए कंप्यूटर की विशेषताएं तो बहुत सारी है। सबसे मुख्य बात है यहाँ पे स्पीड से काम करना, यानी कि जब आप काम करते हो तो महीनों सालों लग जाते हैं, पर कंप्यूटर उसको कुछ ही मिनट में काम कर देता है। इसका मतलब इसकी स्पीड कई गुना ज़्यादा तेज़ है इंसान से, तो इसकी स्पीड एक मेन विशेषता हो गई। एक्यूरेसी, एक इंसान काम करेगा तो कहीं ना कहीं गलती होने की संभावना है, परंतु कंप्यूटर यानी मशीन काम करेगी तो गलती होने की संभावना जीरो है। पर गलती कब होती है, देखिए इसको निर्देश दिए जाते हैं यूज़र के द्वारा। अब यूज़र कुछ गलती करेगा तो वो कंप्यूटर गलत हो जाएगा। भाई कंप्यूटर गलत कैसे होगा, यूज़र की गलती कहलाएगी। मतलब यूज़र गलत होगा तभी कंप्यूटर अपनी एक्यूरेसी बिगाड़ेगा, फिर भी कंप्यूटर जो है सही काम करेगा क्योंकि यूज़र ने निर्देश दिया, तो कंप्यूटर एक्यूरेट होता है।
डिलिजेंस कर्मठ है, यानी कि उसको कितने भी इंसान को कुछ निर्देश देकर देखो, एक समय बाद वो परेशान हो जाएगा, पर कंप्यूटर को आप निर्देश देते रहो, वो कर्मठ है, अपने काम के प्रति जिम्मेदार है, कितने भी निर्देश दो वो काम करते रहेगा। बस कंप्यूटर आपका कॉन्फ़िगरेशन सही होना चाहिए। वर्सेटिलिटी यानी कि कंप्यूटर हर जगह उपलब्ध है, ठीक है, जैसे मैंने शुरू से बताया हूँ, तो हर एक क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग हो रहा है, यानी कि सभी जगह व्याप्त है। जैसे हम बोलते हैं ना कि भगवान हर जगह है, उसी प्रकार कंप्यूटर हर जगह उपयोग होता है। रिलायबिलिटी यानी भरोसेमंद है, इसमें कोई भी काम हम जो है करते हैं वो भरोसेमंद होता है। इसमें स्टोर करें हैं तो वो सही स्टोर होता है। कैसे भाई, अगर आप उसको स्टोर कर देते हो तो कब तक डिलीट नहीं होगा, जब तक कि हम डिलीट नहीं करेंगे। इसका मतलब क्या है, रिलायबल है यानी भरोसेमंद है। उसके बाद कंसिस्टेंसी, एक इंसान लगातार काम करेगा तो वो एक प्रकार से इरिटेट हो जाएगा या फिर हेडेक हो जाएगा, कुछ भी दिक्कत हो सकती है क्योंकि इंसान है। पर एक मशीन यानी कंप्यूटर लगातार काम करेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, यानी कंसिस्टेंसी बनी रहती है। Memory, इसके अंदर स्टोरेज की कैपेसिटी स्टोर कर सकता है, जैसे रैम है, रैम तो काम करता है, स्टोरेज कैपेसिटी अलग होती है, और याद करने की क्षमता यहाँ पर। अब ऑटोमेशन की बात करें तो ऑटोमेशन क्या है भाई, सिंपल है, अगर हम एक बार निर्देश दे देते हैं तो वो आउटपुट आने तक खुद से ही काम करता है, उसको कुछ नहीं करना पड़ता। इसका मतलब क्या है, वो स्वचालित है, ऑटोमेटिक काम करते रहेगा। जैसे हम एक इंसान को कुछ निर्देश दे देते हैं तो बीच में जाकर वो रुक भी सकता है, पर ये कंप्यूटर है, कंप्यूटर रुकेगा क्या, बिल्कुल नहीं। तो इसलिए ये ऑटोमेटिक काम करते रहता है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं ऑटोमेशन। तो यहाँ हमने बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि कंप्यूटर की विशेषता है कौन कौन सी, स्पीड है, एक्यूरेसी है, डिलीजेंस है, वर्सेटिलिटी है, रिलायबिलिटी, उसके अलावा कंसिस्टेंसी, फिर Memory के अंतर्गत memory, storage capacity, remembrance power, उसके बाद आप जो देख सकते हैं ऑटोमेशन है। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स यानी विशेषता। आप अपनी खुद की विशेषताएं देखिए ना कि जैसे मान लो आप अनुशासन का पालन करते हैं, यानी कि आप जो है कंसिस्टेंसी होना चाहिए आपके अंदर, तो वो आपके अंदर है कि नहीं वो चेक कीजिए। आपकी स्पीड कितनी है पढ़ने की या फिर काम करने की, जो भी, तो आप अपनी खुद की विशेषता देख लीजिए। उसी प्रकार कंप्यूटर की विशेषताएँ है। चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं, जब हमने उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषताएं देखे तो उसके कुछ नुकसान भी होते हैं, यानी कि सीमाएँ या लिमिटेशंस होती है। जैसे लैक ऑफ इंटेलिजेंस, यानी कि इसके अंदर जो है सोचने समझने की क्षमता नहीं है। और इसके अलावा अनेबल टू सेल्फ प्रोटेक्शन, ये अपनी सुरक्षा खुद से नहीं कर सकता। इसके अलावा डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकता, समय समय पर अगर खुद से डिसीजन लेना तो इसकी कैपेसिटी इसके अंदर नहीं है। तो ये कुछ कमियां हैं, ये आप ध्यान में रख सकते हैं। लिखा भी है, जैसे इसके पहले देखोगे तो जो आपने फीचर्स पढ़े हो, फीचर्स के बारे में भी यहाँ सारी चीज़ लिखी हुई है नोट्स में, और लिमिटेशंस है, लिमिटेशंस के बारे में भी सारी चीज़ लिखी हुई है। तो दोनों चीज़ें आप यहाँ पे समझ सकते हो और समझने के बाद इसको पढ़ लेना एक बार, तो आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। चाहे आप एग्ज़ाम दे रहे हो या कंप्यूटर को समझ रहे हो, सारी चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
चलिए अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर की पीढ़ियाँ। पीढ़ियाँ मतलब जनरेशन। अब जनरेशन क्या होती है भाई? सिंपल है, कंप्यूटर कहीं ना कहीं से बनना शुरू हुआ होगा और बनना शुरू हुआ है तो उसमें कोई ना कोई टेक्नोलॉजी में चेंजेस होते रहे होंगे, तब जाकर हमको वर्तमान में जो कंप्यूटर दिख रहा है वो दिखाई देता है। तो हम यहाँ पे बात करें, कंप्यूटर जो वर्तमान में दिख रहा है उससे पहले वो कई स्टेप्स से होकर गुजरा है। उन सभी स्टेप्स को हम कंप्यूटर की पीढ़ियों के रूप में गिन लेते हैं। कंप्यूटर की पीढ़ियों को इंग्लिश में जनरेशन बोला जाता है और मुख्य रूप से कंप्यूटर की पीढ़ी को पाँच भागों में बांटा गया है। कौन कौन सी? एक तो हो जाती फर्स्ट जनरेशन, एक हो जाती सेकंड जनरेशन, यानी नाम से है, third generation, fourth generation, fifth generation. वर्तमान में जो टेक्नोलॉजी यानी कि पीढ़ी चल रही है वो फिफ्थ की है। तो चलिए बात कर लेते हैं एक एक करके पांचों के बारे में। हम यहाँ बात कर लेते हैं, देखिए जब पीढ़ी यानी टेक्नोलॉजी जो हमारी चेंज हो रही थी, जब पीढ़ी गिनी जा रही थी उसके जस्ट पहले कंप्यूटर की फर्स्ट जनरेशन स्टार्ट होने के पहले भी कुछ कंप्यूटर बने थे, यानी कि कुछ मशीन बनी थी, तो उन्हें बोल देते हैं पीढ़ी के पहले बने वाले। जैसे अबेकस, अबेकस बना था सत्ताईस सौ बीसी और इसकी शुरुआत हुई थी चाइना से, यानी चाइना बनाने वाला इसका। फिर पास्कल कैलकुलेटर है, स्टेप्ड रेकनॉर है, उसके बाद अर्थमेटिवर है, उसके बाद देखिए कॉम्पेटोमीटर है, the difference engine, analytical engine, the millionaire. तो यहाँ आप देख सकते हैं। और एनालिटिकल इंजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बनाने का काम किया था चार्ल्स बेबेज ने। और चार्ल्स बेबेज कंप्यूटर के पिताजी बोले जाते हैं, यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर बोले जाते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ इनको ज़्यादा लोड नहीं लेना, आगे हम जनरेशन देखते हैं। अब देखिए एक चीज़ बताइए मुझे, जब टेक्नोलॉजी चेंज हुई थी तो टेक्नोलॉजी के हिसाब से हम इसको बांट देंगे पांच भागों में। उस टेक्नोलॉजी को कितने साल या कितनी ड्यूरेशन में चेंज हुआ था तो वो उस पर्टिकुलर ड्यूरेशन को एक जनरेशन में देख लेते हैं। और उस टेक्नोलॉजी को किसने बनाया था, उसकी विशेषता क्या थी, उसके अंदर कौन-कौन से कंप्यूटर थे। तो इस प्रकार से हम यहाँ बात करेंगे। जनरेशन कब से कब तक चली, वो एक टाइम ड्यूरेशन दिया है लगभग लगभग, है ना, कम ऐसा है, इसको एक्यूरेट नहीं मानना है, ये हर एक बुक में या कहीं कहीं ये बदलता हुआ नज़र आता है, पर एक राउंड फिगर आपको याद रखना है कि लगभग चालीस से पचास या पचास से जो भी है, एक राउंड फिगर आप ध्यान में रखिए। टेक्नोलॉजी जो डिवाइस यूज़ हुई थी उसकी पिक्चर यहाँ देख सकते हैं आप। हार्डवेयर इसका नाम क्या था, किसने बनाया था, उसके अलावा उसके कुछ विशेषताएं और सिस्टम नेम यानी कि कंप्यूटर के नाम। तो पहली जनरेशन लगभग 40 से 50 यानी 56 के आसपास देखने को मिल जाती है। इसका जो टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी यानी प्रोसेसिंग यूज़ की जाती थी वो की जाती थी वैक्यूम ट्यूब। क्या यूज़ किया जाता था? वैक्यूम ट्यूब। यानी कि ये जो डिवाइस है जो सामने आपको बल्ब के आकार की दिख रही है, इसका नाम था वैक्यूम ट्यूब। और इसको जो है पहली बार जिस कंप्यूटर में यूज़ किया गया था उसको बनाने का काम किया था जेपी एकर्ट और जे डब्ल्यू मुचली के द्वारा। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इनपुट के रूप में पंच कार्ड यूज़ किए जाते थे, छोटे-छोटे होल वाले जो कागज़ होती थी सीट, उसको पंच कार्ड बोलते थे। और वो बहुत ही स्मॉल डाटा को स्टोर करती थी। इसकी कुछ विशेषताएं थी, जैसे मशीन लैंग्वेज को सपोर्ट करता था, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली थे, हैवी थे, बिल्डिंग के आकार के कंप्यूटर हुआ करते थे, ठीक है। हीटिंग ज़्यादा थी क्योंकि बैटरी यानी कि बिजली ज़्यादा खाते थे और ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं था। एनिएक है, एडवैक है, यूनिवैक है, ये तीन जो नाम है वो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर की श्रेणी में आते थे। अब इसको अपग्रेड करके एक डिवाइस बनाई गई जो कि सेकंड जनरेशन की थी, जिसका ड्यूरेशन था छप्पन से लेकर लगभग तिरसठ तक, और इसका नाम था ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर को बनाने का काम किया था विलियम शॉकली के द्वारा। और पंच कार्ड के रूप में अगला जो डिवाइस है वो यूज़ हुआ मैग्नेटिक टेप, जिसकी स्टोरेज थोड़ी सी बढ़ गई। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, काफ़ी फास्ट हो गया, थोड़े स्मॉल हो गए, हीटिंग कम हो गई, ईजी अपडेट हो गए, और कोबोल फोर्ट्रान लैंग्वेज यहाँ पे यूज़ होने लगी। और इसमें आप देखोगे तो आपको पी डी पी एट है, आई बी एम चौदह सौ है, आई बी एम सत्तर नब्बे है, यूनिवैक ग्यारह ग्यारह जीरो सात है और सी डी सी छत्तीस सौ है। ये डिवाइस आपको देखने को मिली सेकेंड जनरेशन के कंप्यूटर में। अब इस डिवाइस यानी कि जो डिवाइस है, जो आपकी प्रोसेसिंग डिवाइस, उसको अपग्रेड करके एक और डिवाइस बनाई गई जिसका नाम था आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट, जो कि मुख्य रूप से सिलिकॉन की बनी थी, जिसको बनाने का काम किया था जैक किल्बी ने, और इसका ड्यूरेशन था तिरसठ से लेकर इकहत्तर तक लगभग, ठीक है, लगभग का मतलब कम ज़्यादा हो सकता है। इसमें लार्ज कैपेसिटी की डिस्क मैग्नेटिक टेप यूज़ होने लगे, जो मैग्नेटिक टेप था उसका upgradable version. Time sharing operating system आ गया, काफ़ी ज़्यादा जो है छोटे हो गए, आसानी से अपडेट होने लगे, और यहाँ पास्कल और बेसिक लैंग्वेज यूज़ होने लगी, बेसिक जिसे हम विजुअल बेसिक बोलते हैं आज की डेट में। आई बी एम तीन सौ साठ है, आई बी एम तीन सौ सत्तर है, पी डी पी ग्यारह है, बी पैंसठ सौ है, यूनिवैक ग्यारह सौ आठ है। ये सब सिस्टम जो है थर्ड जनरेशन की पीढ़ी में यूज़ किए जाते थे, मतलब उसके सिस्टम के नाम थे। फिर इसको अपग्रेड करके आईसी को ही वी एल एस आई कर दिया गया, very large scale integrated circuit. इसको हम जो है माइक्रो प्रोसेसर का नाम भी देने लगे, इसको जो वी एल एस आई है, और इसका टाइम ड्यूरेशन था इकहत्तर से अस्सी लगभग। अब माइक्रो प्रोसेसर से युक्त कंप्यूटर को क्या बोला गया है, माइक्रो कंप्यूटर, जिसको हम आगे प्रकार में बात करेंगे। और इसमें मल्टी प्रोसेसिंग और जी यू आई ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया, जो आज हम यूज़ करते हैं उसका थोड़ा सा पहले का वर्जन, जैसे एक्स पी वगैरह देख सकते हैं, विंडोज़ नाइन्टी फाइव है या जो भी। ओप्स वाली प्रोग्रामिंग यूज़ होने लगी, स्मॉल अफोर्डेबल खरीदे जाने योग्य होने लगे, इंटरनेट चलने लगा यहाँ पे, ठीक है, आसानी से। देखिए यहाँ पे अपडेट लैन वैन यूज़ होने लगा, डॉस विंडोज़ है, I B M P C star one thousand, Apple second है, मैकिनटोश है, अल्टेयर अट्ठासी सौ, ये सब जो है सिस्टम के नाम थे फोर्थ जनरेशन के। अब आती है वर्तमान में जो जनरेशन चल रही है अस्सी से लेकर प्रेजेंट तक, वो बोल देते हैं हम फिफ्थ जनरेशन, ये लगभग है, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं। फिर माइक्रो प्रोसेसर को और पावरफुल बनाया गया, जिसका नाम था U L S I, ultra large scale integrated circuit. ये micro processor based large capacity का प्रोसेसर था, इसमें बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था ये, ठीक है, आसानी से अपडेट डब्ल्यू डब्ल्यू ए आई पर फोकस किया जाने लगा, इंटरनेट है, ईमेल है, डेवलपमेंट पॉसिबल हो गए यहाँ पे।
और इसमें देखिए ऑप्टिकल डिस्क है, जो सीडी ड्राइव होती है, ये सारी चीज़ यूज़ होने लगी। जैसे अभी वर्तमान में देखोगे तो डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, मोबाइल है, जो भी वर्तमान में जितनी भी डिवाइसेस यूज़ हो रही है वो सब कहलाती है फिफ्थ जनरेशन जनरेशन के डिवाइसेस। तो ये हो गया हमारा बेसिक जनरेशन हमने देखे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा और इसको आप एक दो बार पढ़ सकते हैं। आगे हिंदी में भी इसकी जानकारी लिखी हुई है, जैसे आप देखोगे तो सारी जानकारी यहाँ पे हिंदी में लिखी हुई है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं अगर आपको इंग्लिश में दिक्कत होती है तो। और इंग्लिश है तो इंग्लिश भी लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों को यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, ऐसा मैंने यहाँ पे बना दिया हूँ। तो ये हो गई हमारी पीढ़ी। चलिए अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे Computer Basic के अंतर्गत कंप्यूटर का इतिहास, यानी कि कंप्यूटर जो है कहाँ से इसकी शुरुआत हुई। तो हम इसे बोल देते हैं हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर का जो बैकग्राउंड है पूरा जो बीत गया है वो कहाँ से शुरू हुआ उसकी शुरुआत देखते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत हुई थी कंप्यूटर की अबेकस से। अबेकस मतलब अबेंडेंट ब्रीड, उसके बाद एडिशन, कैलकुलेशन, यूटिलिटी सिस्टम, ये पूरा नाम है अबेकस का। तो ये जो है आप इस प्रकार से देखोगे तो आप स्लेट लेते थे पुराने समय में, आज के डेट में तो स्लेट गायब है, पर जब आप स्लेट जो आप कलम से लिखते थे ना तो उसमें भी आपको ये चीज़ें बनी मिलती थी। तो ये देखिए आपको यहाँ पे ये रॉड देखने को मिल जाती है, बीट्स देखने को मिल जाती हैं, और ऊपर अपर डेक और लोअर डेक देखने को मिल जाता है, और ये फ्रेम होता है, चाहे वो तार का हो सकता है चाहे वो लकड़ी का, जैसा भी। तो इस कंप्लीट जो फ्रेम है उसको हम बोल देते थे अबेकस, जहाँ पे कैलकुलेशन होता था। इसका मुख्य काम था क्या, कैलकुलेशन करना, यानी विश्व का पहला गणना यंत्र इसको बोला जाता था। चीन में बना था 1602 में, बेबीलोन मेसोपोटामिया में अंकों की गणना करने के लिए। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद नेपियर बोन्स बना, ये भी मुख्य रूप से गणना करता था, प्लस माइनस और इंटू, ये तीन काम ये करता था। 1617 में इसको बनाया था जॉन नेपियर के द्वारा स्कॉटलैंड में, ठीक है। और यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी यूज़ की गई थी वो जो है रेबडोलोजिया यहाँ पे इसको बोला जाता था, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे पास्कलाइन डिवाइस बनी थी ब्लेज पास्कल के द्वारा, इसका काम भी था प्लस और माइनस, 1642 में इसको बनाया गया था और इसके नाम थे adding machine, arithmetic machine, mechanical calculator. तो अलग अलग नामों से इसको जाना जा सकता है। ये थी देखिए पास्कलाइन डिवाइस जो आज की डेट में ऑडोमीटर के रूप में हमको दिखाई देती है। आगे हम बात करेंगे लेबनीज कैलकुलेटर, व्हील बोलते हैं। इसका जो आविष्कार किया गया था जर्मन गणितज्ञ गॉटफ्रेड विल्हेम के द्वारा, जो 1671 में बना था। प्लस माइनस इंटू डिवाइड चारों गणनाएं यहाँ पे करता था, बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन, ठीक है। और इसका नाम था रेकनिंग मशीन, जैसे रेकनर मीटर हमने बोले थे ना पहले शुरुआत में, इसका नाम था रेकनिंग मशीन, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके अलावा नेक्स्ट बना था डिफरेंस इंजन। क्या बना था? डिफरेंस इंजन, जिसका जो है आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था। हालांकि ये फेल हुआ, 1822 में बना था, भाप से चलता था, असफल हो गया। और इसी की असफलता के बाद एक अपग्रेडेबल मशीन बनाई गई जिसका नाम था एनालिटिकल इंजन। किसके द्वारा? इसी व्यक्ति के द्वारा, चार्ल्स बेबेज, जिसको आज की डेट में हम फादर ऑफ कंप्यूटर यानी कि कंप्यूटर के पिता के रूप में जाने जाते हैं। तो चार्ल्स बेबेज के द्वारा बनाया गया था 1833 में। वर्ल्ड का फर्स्ट कंप्यूटर ये था एनालिटिकल इंजन। अब इसमें ये तो मशीन थी, इसमें काम करने के लिए हमको कोई ना कोई सॉफ्टवेयर चाहिए था, प्रोग्रामिंग चाहिए थी, तो ये तो बेकार हो गया। अब बेकार नहीं हुआ, इसमें इस, इसकी गणना करने के लिए एक प्रोग्रामिंग तैयार की गई, एक प्रोग्राम लिखा गया। किसके द्वारा? लेडी एडा अगस्टा के द्वारा। ये देखिए सुंदर सी लेडी दिख रही है, आ, इनके द्वारा एक प्रोग्राम लिखा गया जिसका नाम था आ, एक प्रकार से एडा, एक प्रोग्रामिंग थी, इन्हीं के नाम पे प्रोग्रामिंग का नाम रखा गया, जिसके कारण ये काम कर पाया प्लस माइनस इंटू, और इस कारण विश्व का पहला कंप्यूटर एनालिटिकल इंजन को बोला जाता है, और विश्व की पहली प्रोग्रामिंग एडा को, और विश्व का विश्व की पहली प्रोग्रामर लेडी एडा अगस्टा को, और पहले कंप्यूटर के जो जनक है वो कहलाते हैं चार्ल्स बेबेज। तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं और आप बेसिक जानकारी भी रख सकते हैं। टेबुलेटिंग मशीन बनी जिसको हरमन होलरिथ के द्वारा बनाया गया था, अमेरिकन साइंटिस्ट थे, जनगणना करने के लिए। जो आपकी सेंसस होती है ना, 10 साल 10 साल में जनगणना कितने व्यक्ति है और क्या है सारी जानकारी, वो करा जाता था इसी डिवाइस के द्वारा, टेबुलेटिंग मशीन। तो ये हरमन होलरिथ के द्वारा बनाई गई थी अमेरिका की जनगणना करने के लिए। इसके बाद पंच कार्ड बना, जो बेसिक रूप से फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में इनपुट के लिए यूज़ हुआ था, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद A B C Atanasoff Berry computer, यानी कि एक प्रोफेसर था, उनका एक स्टूडेंट था, दोनों ने मिलकर एक कंप्यूटर बनाया और दोनों के नाम से एबीसी कंप्यूटर रखा गया। ठीक है, 1942 में इसको बनाया गया था और प्रथम इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना। फिर नाइन मार्क वन बना, और ये यहाँ पे बात करेंगे तो हावर्ड आइकेन ने बनाया था। हावर्ड आइकेन ने इसको जो आईबीएम के साथ में मिलकर बनाया था। प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर था, पूर्ण स्वचालित, जैसे आज की डेट में हमने ऑटोमेशन देखे थे वैसे ही। इसका उपयोग दूसरे विश्व युद्ध में किया गया। अब दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ था आपको पता होना चाहिए, उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 45 तक दूसरा विश्व युद्ध का टाइम ड्यूरेशन था। इसका मतलब हम बोल सकते हैं ये फर्स्ट जनरेशन की कैटेगरी में आ सकता है। नेक्स्ट है एनिएक। एनिएक का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, electronic numerical integrator and computer या कैलकुलेटर, इसका पूरा नाम है। जॉन मोचली और जे जे प्रेस्पर एकट के द्वारा, जे पी एकट के द्वारा इसको बनाया गया था पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय Murray school of electrical engineering में 1946 में, यानी कि फर्स्ट जनरेशन में इसको बनाया गया था और ये पहला पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। फिर बना एडसेक। तो एडसेक जो था electronic delay storage automatic calculator या कंप्यूटर उन्नीस में, यानी कि ये भी फर्स्ट जनरेशन में ही बना। इसको बनाने का काम मॉरिस विल्केस और उनके साथियों ने इसको बनाया गया था कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की मैथमेटिक्स लैब में। और ये पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था जो स्टोरेज कैपेसिटी रखता था, यानी कि इसमें स्टोर भी कर सकते थे हम डाटा को। और यहाँ देखिए जॉन वॉन न्यूमैन के द्वारा यहाँ पे देखिए जो 1945 में एसपीसी कॉन्सेप्ट दिया गया था, किसमें, इसी एडजेक्स एडसेक कंप्यूटर में। फिर एक आया एडवैक, तो एडवैक जो था electronic discrete variable automatic computer, जो कि 1950 में बना, जॉन मुचली और जेपी एकट के द्वारा बनाया गया था। और ये सेकंड कंप्यूटर था जो स्टोरेज कैपेसिटी रखता था। तो ऐसे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। फिर बना यूनिवैक, तो यूनिवैक जो था यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर था उन्नीस सौ इक्यावन में, जॉन मुचली और जेपी एकट के द्वारा बनाया गया था। इसको भी पहला सामान्य प्रयोजन, यानी कि हम जो अभी काम कर सकते हैं नॉर्मल, उसके लिए बनाया जाने वाला पहला डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। और पहला व्यवसायियों व्यावसायिक कंप्यूटर जो व्यवसायियों को बेचा गया, यानी कि बिजनेसमैन को बेचा गया। अब नेक्स्ट आता है कपड़ा बुनने वाली मशीन, जिसका नाम था जैकॉर्ड लूम, और ये फ्रांसीसी बुनकर जोसेफ जैकॉर्ड ने बनाया गया था, इसके द्वारा बनाया गया था 1801 में। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो यहाँ हमने बात करें कंप्लीट रूप से कंप्यूटर के विकास की। कंप्यूटर का विकास बोले तो history of computer, I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। हम बहुत सारे कंप्यूटर चलाते हैं, तो कंप्यूटर तो है गणना करने के लिए, पर कंप्यूटर के भी अलग-अलग कैटेगरी है। क्यों? क्योंकि काम के हिसाब से कंप्यूटर को अलग-अलग क्षेत्र में बांटा गया है और उनकी टेक्नोलॉजी के हिसाब से भी अलग-अलग प्रकार से बांटा गया है। तो इसी को हम कंप्यूटर के प्रकार या कंप्यूटर के टाइप्स बोल देते हैं। जैसे अलग-अलग आप देखोगे माइक्रो कंप्यूटर, मिनी, पर्सनल है, लैपटॉप है, टैबलेट है, सुपर कंप्यूटर है, सभी के नाम आपने सुना भी होगा, नहीं सुने तो आप सुन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, मैं तो बैठा हूँ। देखिए यहाँ पे कुछ कार्य प्रणाली के आधार पर कंप्यूटर देखने को मिलेंगे, यानी कि मैकेनिज्म के आधार पर, पर्पस उद्देश्य के आधार पर देखने को मिलेंगे, बेस्ड ऑन साइज़ के आधार पर, यानी कि साइज़ के आधार पर जो है आपके कंप्यूटर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ आपको अलग-अलग कैटेगरी देखने को मिलेगी। जैसे आप यहाँ देखोगे तो यहाँ आपको टाइप के आधार पर एनालॉग है, डिजिटल है, हाइब्रिड देखने को मिलेगा। साइज़ के आधार पर देखें तो micro, mini, mainframe, super computer देखने को मिलेगा। पर्पस के आधार पर आपको जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस मिलेंगे। तो इन सब के बारे में एक एक करके हम जानते हैं। चलिए पहला हम देख लेते हैं एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर उस कंप्यूटर को बोलते हैं जो इस प्रकार की गणनाओं के साथ काम करते हैं। मतलब देखिए यहाँ पे जैसे प्रेशर बढ़ेगा तो गाड़ी का जो मीटर है, मतलब स्पीड बढ़ती कि नहीं, जैसे एक्सीलेटर देते हैं हम तो स्पीड बढ़ती है तो ये कांटा इधर तक आ जाता है, यानी कि प्रेशर स्पीड बढ़ी कि नहीं। तो ताप दाब माप के आधार पर, जैसे मान लो आपके शरीर का तापमान ज़्यादा है तो ये पारा ऊपर उठ जाता है, ठीक है। या पेट्रोल पंप में भी आपने देखा होगा पहले के समय में, तो आज की डेट में तो पेट्रोल पंप में डिजिटल कंप्यूटर आ गया है। जैसे आपने देखा होगा ईसीजी मशीन ऐसे तरंगों के रूप में काम करती है। तो इस प्रकार की गणनाएं जो भी कंप्यूटर करता है वो सारे कंप्यूटर एनालॉग कंप्यूटर की श्रेणी में आ जाते हैं। जैसे स्पीडोमीटर है, वॉच वगैरह है, एनालॉग वॉच है, मरकरी है, थर्मोमीटर है, वोल्ट मीटर, एमोमीटर, ठीक है, सिस्मोग्राफ है, ये सब जो है आपके एनालॉग कंप्यूटर की श्रेणी में आ जाते हैं। आज की डेट में ज़्यादा यूज़ नहीं किए जाते हैं। आज की डेट में यूज़ किए जाते हैं डिजिटल कंप्यूटर, यानी वर्तमान में जितने भी कंप्यूटर यूज़ किए जा रहे हैं, जैसे कि लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, स्मार्टफोन है, टैबलेट है, मॉडर्न जितने भी कंप्यूटर है वो सब कहलाते हैं डिजिटल कंप्यूटर, जो जीरो और वन के आधार पर काम करते हैं, हाँ या ना, यानी ट्रू और फॉल्स के आधार पर ये काम करते हैं, जिसे हम जीरो और वन बोल देते हैं, और जीरो और वन को बोल देते हैं बाइनरी नंबर। बाइनरी नंबर बोले तो मशीन लैंग्वेज, ठीक है। इसके अलावा एक और आ जाते हैं जिसमें आपको एनालॉग की फैसिलिटी और डिजिटल दोनों मिलकर कुछ ना कुछ कंप्यूटर अलग निर्माण हो जाते हैं, यानी दोनों की फैसिलिटी जहां होती है उन कंप्यूटर को हम हाइब्रिड बोल देते हैं। जैसे आपने ईसीजी मशीन देखा होगा, देखिए ईसीजी मशीन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो मशीन है हॉस्पिटल वगैरह में होती है, उसे हम बोल देते हैं डिजिटल कंप्यूटर, जहां एक तरफ न्यूमेरिकल वैल्यू और एक तरफ जो है आपकी सिग्नल दिखाते हैं। इसके अलावा सोनार मशीन, साउंड जो नेविगेशन एंड रेंजिंग मशीन है, रडार है, फॉरेंसिक रिसर्च है, अल्ट्रासाउंड मशीन है, पेट्रोल पंप में पहले सिस्टम यूज़ किए जाते थे दोनों आज की डेट में ज़्यादा यूज़ नहीं किए जाते। कांटा देखते कि नहीं आप, ऐसा दा, दाब के आधार पर चलता था, स्पीड के आधार पर, तो पेट्रोल पंप की मशीन। तो ये सभी जो है आपके क्या कहलाते हैं, हाइब्रिड कंप्यूटर कहलाते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट मेन फ्रेम कंप्यूटर। तो मेन फ्रेम जो है एक प्रकार से क्या कहलाता है, बिग आयरन कहलाता है। आप क्यों बोल रहे हैं बिग आयरन? भाई बड़ी मात्रा में जब लोहा यूज़ हुआ जाएगा, आयरन यूज़ होगा, तो उसे बिग आयरन बोलेंगे ना, बिल्कुल। और मल्टी यूज़र होता है, यानी कि एक से अधिक यूज़र इसमें एक साथ काम कर सकते हैं। बड़ी बड़ी company, research lab, storage server, यहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। जैसे बिजनेस में इसका उपयोग किया जाता है, बैंकों में, railway station, reserve railway reservation में, एयरलाइन रिजर्वेशन में, सेंसस में, डिफेंस डिफेंस में आप देख सकते हैं, रक्षा के क्षेत्र में, हेल्थ केयर है, एजुकेशन है, इन सभी जगह बड़े बड़े जो संस्थान है वहाँ पे आपको मेन फ्रेम कंप्यूटर देखने को मिल जाता है। तो मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है वो आपको समझ में आ गया। आगे बात करते हैं यहाँ पे मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर होता क्या है? मिनी कंप्यूटर की अगर बात करें तो मिनी जैसे आकार में छोटा, पर आकार में इतना भी छोटा नहीं कि जैसे ज़्यादा ही छोटा हो जाएगा। मिनी का मतलब हो जाता है मेन फ्रेम से थोड़ा छोटा, परंतु जो हमारे पर्सनल कंप्यूटर या माइक्रो कंप्यूटर से थोड़ा सा बड़ा, यानी कि मिडिल वाले जो कंप्यूटर आते थे जिसे ब्रीफ केस में रखा जाता था वो कहलाते थे मिनी कंप्यूटर। और मिनी कंप्यूटर जो है मध्यम आकार के मल्टी यूज़र होते थे, काफ़ी जो है मेन फ्रेम कंप्यूटर से थोड़े सस्ते होते थे, उनकी तुलना में स्पीड थोड़ी कम होती थी। जैसे इसका एग्जाम्पल देखें तो पी डी पी एट इसका एग्जाम्पल देखने को मिल जाता है। तो ये कहलाते हैं हमारे मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर का जो यूज़ है सामान्य रूप से बिलिंग करने के लिए, अकाउंटिंग के लिए, मनोरंजन के लिए, इन्वेंट्री मैनेजमेंट और छोटे जो व्यापार है वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है।
नेक्स्ट है एम्बेडेड कंप्यूटर। एम्बेडेड का मतलब ओरिजिनली कंप्यूटर नहीं देखेंगे। जैसे उदाहरण के लिए हम देखें तो हमारे पास में स्मार्ट वॉच होती है, सबके पास में है स्मार्ट वॉच। आज की डेट में देखें ना, आपके पास में आ, बहुत सारी चीज़ें, जैसे उदाहरण के लिए देखें टीवी होती है या कंप्यूटर, तो चलो कोई बात नहीं। आप कियोस्क में जाओगे, जैसे आप एटीएम में जाओगे तो एटीएम में आपका पैसा जमा भी हो जाता है, पैसा निकल जाता है, जो भी स्टेटमेंट देखना सब दिख जाती है। पर उसके बैकग्राउंड में कहीं ना कहीं कंप्यूटर काम कर रहा है कि नहीं? बिल्कुल कर रहा है। यानी कि मशीन कंप्यूटर नहीं है पर बैकग्राउंड में कंप्यूटर है। ऐसी मशीनों को एम्बेडेड कंप्यूटर बोल देते हैं। जैसे स्मार्ट वॉच, नाम ले रहे हैं स्मार्ट वॉच, पर बैकग्राउंड में क्या है? कंप्यूटर है। ठीक है, टीवी, टीवी है परंतु बैकग्राउंड में क्या है? कंप्यूटर प्रोसेसिंग कर रहा है। तो सिंपल सी बात है, आप देखोगे तो यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच है, यार जो एयरपोर्ट देख सकते हैं, आपको ट्रैफिक लाइट की बात करें, कुछ मशीनरी मेडिकल क्षेत्र में रोबोट है, कैमरा है, मॉडेम है, इसके अलावा मोबाइल फ़ोन है, ट्रेन है, टेलीफोन, कार है, ये सब क्या है बैकग्राउंड में जिनके कंप्यूटर चलता है उन्हें हम एम्बेडेड कंप्यूटर बोल देते हैं। तो एम्बेडेड कंप्यूटर आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ बात कर लेते हैं हम अब सुपर कंप्यूटर की। तो सुपर कंप्यूटर क्या है? नाम से स्पष्ट है, सुपर यानी कि सुपर डुपर, यानी कि सबसे एडवांस। तो सुपर कंप्यूटर जो होता है कई गुना, हजारों गुना जो है आप जो अन्य कंप्यूटर से इसकी स्पीड तेज़ होती है, काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज होती है। और इसको बनाने का काम किया गया था सबसे पहली बार सैमूर क्रे के द्वारा। सैमूर क्रे जो थे अमेरिकन साइंटिस्ट हम बोल सकते हैं, और क्रे वन नाम से बनाया गया था इनके द्वारा पहला कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर 1976 में। तो कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर के पिताजी किसे बोलेंगे? सैमूर क्रे को, और उन्हीं के नाम से क्रे वन यहाँ पे बनाया गया था। और ये जो कंप्यूटर थे मल्टी यूज़र थे, बड़ी मात्रा में डेटा प्रोसेस कर सकते थे। इसके अलावा समानांतर रूप से बहुत सारी प्रोसेसिंग ये कर सकते हैं, पैरेलल रूप से। जटिल गणनाओं को बहुत ही कम समय में ये प्रोसेस कर देते हैं, बहुत तेज़ होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, और अधिकतर ऑपरेटिंग सिस्टम लाइनक्स पर आधारित होते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है। सुपर कंप्यूटर की जो स्पीड है उसकी गति को मापा जाता है फ्लॉप्स में, floating point operation per second में। ठीक है, तो आप इसके बारे में भी जान सकते हैं। और हमारे जो कंप्यूटर उसकी गति को मा, मापा जाता है गीगाहर्ट्ज़ और मेगाहर्ट्ज़ में। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। सुपर कंप्यूटर जो है मौसम की भविष्यवाणी के लिए यूज़ किया जाता है, परमाणु अनुसंधान के लिए, सैन्य प्रशिक्षण के लिए। उसके अलावा देखिए एजेंसियों में यूज़ किया जाता है स्पेशल, जैसे हम बात करें रॉ की, रिसर्च एंड एनालिटिकल विंग होती है भारत के अंतर्गत, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए प्रयोगशालाओं में इसका यूज़ किया जाता है। ऑयल एंड गैस की जो रिसर्च या खोज के लिए किया जाता है, एरोस्पेस में इसका यूज़ किया जाता है। तो सुपर कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बड़ी मात्रा में बड़े बड़े जगह पे इसका यूज़ किया जाता है। गवर्नमेंट सेक्टर में ज़्यादातर आप देख सकते हैं। सुपर कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ फैक्ट है, यानी कि सबसे पहला जो सुपर कंप्यूटर बना दुनिया का उन्नीस में सेमूर क्रे के द्वारा। क्या नाम था इसका? क्रे वन था, ठीक है। वर्ल्ड का लेटेस्ट सुपर कंप्यूटर 2020 में, हालांकि अभी और एडवांस जो है बनते जा रहा है, तो अभी की बात करें तो जापान में जिसका नाम था, हम देखें सुपर कंप्यूटर फुगाकू, ठीक है। इन्वेस्टर जो आपके इन्वेंटर थे, आविष्कारक राइकेन और फुजित्सो, तो अलग-अलग नाम हो सकते हैं, इन नामों को हमारे नाम की तरह आप ना देखें, वहाँ के अलग देशों के नाम अलग हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर बना परम। परम जो था पैरेलल मशीन थी, इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में सी डेक पुणे के द्वारा बनाया गया। और यहाँ पे हमारे जो वैज्ञानिक थे, डायरेक्टर थे विजय पांडुरंग भाटकर। तो आप ऐसा बोल सकते हैं भारत के अंतर्गत सुपर कंप्यूटर के जनक थे विजय पांडुरंग भाटकर। सी डेक के द्वारा बनाया गया, यानी कि centre for development of advance computing. Param 8000, फिर परम सिद्धि, परम शक्ति, इस प्रकार उसके बहुत सारे वर्जन आने लगे। उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे 2022 में बना परम प्रवेगा, ये सुपर कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया भाई? Indian Institute of Science Bengaluru के द्वारा, आई I S C इसके द्वारा बनाया गया है ये, ठीक है। और यहाँ पे मिहिर भी देख सकते हैं, प्रत्यूष भी, ये भी किसके द्वारा बनाया गया आप यहाँ थोड़ा सा देख सकते हैं। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको यहाँ पे लिखी हुई है, तो आप यहाँ पे एक बार पढ़ लेना, ये चीज़ें आप देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं माइक्रो कंप्यूटर की। तो माइक्रो कंप्यूटर होता क्या है? वर्तमान में हम पर्सनल यूज़ के लिए जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं, माइक्रो प्रोसेसर से युक्त जो कंप्यूटर होता है वो कहलाता है माइक्रो कंप्यूटर, जिसका यूज़ हम मुख्य रूप से सिंगल यूज़र, मल्टीटास्किंग, मल्टीपर्पज़, आकार में छोटे होते हैं, उपयोग में आसान होते हैं, सस्ते होते हैं और सबसे ज़्यादा व्यापक रूप में इस इन्हीं का उपयोग किया जाता है। तो इन सभी कंप्यूटर को हम बोल देते हैं माइक्रो कंप्यूटर। और इनमें क्या लगा होता है? माइक्रो प्रोसेसर लगा होता है। जैसे लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, पॉमटॉप है, टैबलेट है, स्मार्टफोन है, ये सभी कंप्यूटर को हम क्या बोलेंगे? Micro computer. इसका उपयोग घरों में किया जाता है, बिजनेस में, एजुकेशन में, ऑफिस में, रेस्टोरेंट में, हॉस्पिटल में, स्कूल में, हर जगह इनका जो उपयोग ज़्यादातर किया जाता है। इसके अलावा जो पर्सनल मतलब हमने माइक्रो कंप्यूटर देखे, माइक्रो कंप्यूटर के अंतर्गत एक कंप्यूटर आता है जिसे हम पीसी बोल देते हैं। पीसी को पर्सनल कंप्यूटर या डेस्कटॉप इसे बोला जाता है, जो सिंगल यूज़र होता है, मल्टीटास्किंग होता है, मल्टीपर्पज़, आकार में ये छोटे होते हैं, सस्ते होते हैं और पोर्टेबल होते हैं। जैसे लैपटॉप, लैपटॉप को एक जगह से दूसरी जगह आप आसानी से ले जा सकते हैं। आपके पास में जो मोबाइल है वो भी आपका एक प्रकार से पर्सनल कंप्यूटर का ही काम करेगा, वो भी पोर्टेबल है, यहाँ से वहाँ तक ले जाया जा सकने वाला। सबसे पहला जो पर्सनल कंप्यूटर बना था वो उन्नीस सौ चौहत्तर में अल्टेयर के नाम से बना था, जिसे एम I T S company के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। और इसमें प्रोसेसर लगा था अस्सी अट्ठासी, माइक्रो प्रोसेसर अस्सी अट्ठासी। ये पहला पर्सनल कंप्यूटर था। आगे चले धीरे धीरे इसमें अपग्रेड किया गया तो इसको पी सी एक्स टी में कन्वर्ट किया गया, और अपग्रेड किया गया तो इसको पी सी ए टी यानी कि एडवांस टेक्नोलॉजी में इसको कन्वर्ट कर दिया गया। आगे देखें हम तो यहाँ जो देखेंगे हम तो घरों में इसका यूज़ किया जाता है, ऑफिस में, उसके अलावा एजुकेशन में और इंटरटेनमेंट के लिए इसका यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट वर्क स्टेशन की बात करें तो वर्क स्टेशन भी लगभग जो है सिंगल यूज़र होते हैं, हाई परफॉर्मेंस होती है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं, स्टोरेज कैपेसिटी अच्छी होती है, हाई ग्राफिक्स यहाँ पे होता है और इसके अलावा जो होते हैं पीसी से ज़्यादा सक्षम ये देखने को मिल जाते हैं, जैसे बिजनेस में, गेमिंग में, एनिमेशन में, भवन निर्माण में, ग्राफिक्स डिज़ाइनर इनका उपयोग करते हैं। इसके साथ ही हमको लैपटॉप देखने को मिल जाता है, ये भी पर्सनल कंप्यूटर है जो सबसे पहली बार में देखिए उन्नीस सौ इक्यासी में एडम ओसबोर्न के द्वारा पहली बार लैपटॉप बनाया गया था। और लैपटॉप जो है हम गोदी में रखकर चलाते हैं, इसलिए इसको लैपटॉप बोला जाता है। आकार में काफ़ी छोटे होते हैं, पोर्टेबल यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाए जा सकते हैं, वजन में काफ़ी हल्के होते हैं, रैम है और जो भी जितना मटेरियल होता है वो एक ठो यहाँ पर सरफेस में फिट कर दिया जाता है मदरबोर्ड के साथ में। ठीक है, इसमें लिथियम आयन बैटरी लगी होती है जो इसकी बैटरी बैकअप यानी कि कहीं भी ले जाकर हम यूज़ करने योग्य कैपेबल बनाती है। और इसका जो यूज़ होता है वो नोटबुक के नोटबुक के आकार का होता है, मतलब एक प्रकार से इसका जो साइज़ होता है नोटबुक के आकार का होता है। और यूज़ की बात करें तो व्यवसाय यानी कि बिजनेस में, गेमिंग में और वैज्ञानिक इंजीनियरिंग के कार्य में इसका उपयोग किया जाता है। तो ये हो गया हमारा लैपटॉप। इसके बाद टैबलेट कंप्यूटर, टैबलेट मतलब जिसे हम एप्पल की बात करें तो आईपैड बोला जाता है और अन्य कंपनी की बात करें तो टैबलेट बोला जाता है। तो यहाँ पे इसको हाथ में रखकर चलाया जाता है, इसी को एक प्रकार से हम बोले तो पॉम टॉप भी बोला जाता था पहले के समय में। तो हैंड हेल्ड कंप्यूटर होता है ये, टच स्क्रीन होता है जिसको हम आसानी से कहीं भी ले जाकर काम कर सकते हैं। इसका उपयोग एजुकेशन में, हेल्थ में, फील्ड वर्क में कर सकते हैं, डे प्लानिंग में और इंटरनेट में इसका उपयोग किया जाता है, यानी इंटरनेट के उपयोग के लिए। इसके अलावा पीडीए, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट जो पहले चलता था, जैसे पॉम टॉप हमारा हो गया या टैबलेट हो गया, उसी प्रकार ये देखने को मिल जाता था। ये भी हैंड हेल्ड था, इसका उपयोग भी बिजनेस के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा किया जाता था। नेक्स्ट बात करें स्मार्टफोन। अब इसके बारे में पढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए आपको, क्योंकि अभी भी आप स्मार्टफोन के जरिए ही क्या देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो। तो स्मार्टफोन सेलुलर फ़ोन होता है, कॉल भी कर सकते हैं, सेल्फी भी ले सकते हैं, काम भी कर सकते हैं, काम तो हालांकि बहुत कम करते हैं, रील भी देख सकते हैं, गेम भी खेल सकते हैं, सारे काम होते हैं स्मार्टफोन में। ठीक है, गाने भी सुन सकते हैं, मूवी देख सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, स्मार्टफोन। फिंगरप्रिंट सेंसर है, आपको फेस स्कैनर देखने को मिल जाएगा, सारी फैसिलिटी आपको स्मार्टफोन में मिल जाती है, इसलिए इसका नाम स्मार्टफोन है। ठीक है, और आप कैसे हो गए हो, आप स्मार्ट नहीं बचे हो, तो आपको स्मार्ट बनना है। मतलब स्मार्टफोन को स्मार्ट रहने दीजिए, पर आप भी उसको यूज़ करके स्मार्ट बनिए। तो कैसे बनेंगे, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई करके आप नॉलेजफुल बनिए और आप स्मार्ट बनिए काम के प्रति। क्रोम बुक जो होती है जिसमें गूगल क्रोम का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, मैक ओएस विंडोज़ की जगह क्या होता है, क्रोम ओएस होता है। काफ़ी सस्ते होते हैं। कुछ लोग ये क्रोम बुक देखकर क्या बोलते हैं, लैपटॉप सस्ते आ रहा है, पर लैपटॉप ना बोले इसको, ये टैबलेट का अपग्रेडेबल वर्जन। लैपटॉप मतलब फुल्ली लोडेड, लैपटॉप महंगे ही आते हैं और क्रोम बुक जो है आपके पंद्रह हज़ार में आ जाएंगे, चौदह हज़ार में आ जाएंगे नए, तो उसको आप लैपटॉप ना बोले, क्रोम बुक है। ठीक है, सस्ते होते हैं और काफ़ी हल्के होते हैं।
जनरल पर्पस कंप्यूटर जिनको हम डेली बेस पे यूज़ करते हैं वो जनरल पर्पस कंप्यूटर कहलाते हैं। जैसे माइक्रो कंप्यूटर हो गए, लैपटॉप हो गए, डेस्कटॉप हो गए, ये सब जो है कंप्यूटर क्या कहलाते हैं, जनरल पर्पस कंप्यूटर कहलाते हैं। स्पेशल पर्पस की बात करें तो स्पेशल यूज़ के लिए जिनका उपयोग किया जाता है, जैसे सुपर कंप्यूटर हो गए special purpose, main frame computer हो गए, एम्बेडेड कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, ये सब जो है पर्टिकुलर काम के लिए डेडिकेटेड होते हैं। इन्हें हम super computer sorry special purpose computer बोलते हैं। जैसे सीसीटीवी आप देखोगे, सीसीटीवी भी एक कंप्यूटर है, पर उसका काम सिर्फ कैप्चर करना है पिक्चर को। एटीएम मशीन की बात करें तो एटीएम मशीन एक स्पेशल पर्पस है, क्योंकि वो पैसा निकालने पैसा डालने दोनों चीज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है। एरोप्लेन में जो कंप्यूटर लगा है वो उसके लिए यूज़ किया जा रहा है। कियोस्क में जो कंप्यूटर लगा वो कियोस्क की सर्विस के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हम स्पेशल पर्पस कंप्यूटर यहाँ पे बोल सकते हैं। नेक्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर बात करें, नैनो कंप्यूटर आएंगे तो इसके बारे में आप एक बार देख लेना, डीएनए कंप्यूटर, केमिकल कंप्यूटर और क्वांटम कंप्यूटर। तो ये होगा हमारे कंप्यूटर के प्रकार। यहाँ पे आपको सारे कंप्यूटर समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि जो है मुझे भी मोटिवेशन मिले और नीचे आप फीडबैक देते रहें, ठीक है। फीडबैक देते रहेंगे तो उससे क्या होगा, दूसरों को भी पता चलेगा कि सही में मायने में वीडियो देखना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान के अंतर्गत कंप्यूटर की Memory. Memory मतलब स्टोर करने योग्य डिवाइस, ठीक है। जैसे हमारे दिमाग में हम कोई चीज़ स्टोर कर लेते हैं, जैसे मान लो मैंने बोला हूँ कि गूगल से सर्च करके आपको कुछ चीज़ें बताना है, तो आपने अपने दिमाग में स्टोर कर ली और आप बाद में बताओगे, बताओगे भी, याद रख लेते हैं ना। तो याद करने की क्षमता को हम क्या बोल देते हैं, Memory. उसी प्रकार कंप्यूटर में जो डिवाइस होती है जो याद करती है उसे Memory बोल देते हैं। और Memory दो कैटेगरी में आ जाती है, एक तो आ जाती है इंटरनल या प्राइमरी Memory, दूसरी आ जाती है एक्सटर्नल या ऑक्सिलरी Memory. तो दोनों के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखोगे जिस प्रकार हमारा भेजा, भेजा मतलब माइंड जो होता है, दिमाग, उसमें हम स्टोर कर लेते हैं, उसी प्रकार कंप्यूटर में ये Memory होती है जो स्टोर करती है। दो कैटेगरी में, जैसे रैंडम एक्सेस Memory, Memory मतलब रैम होती है जो शुरू में मैंने बताया था, हार्ड डिस्क होती है जो परमानेंट स्टोर करती है। तो चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में। जैसे ह्यूमन ब्रेन होता है जिसमें दो कैटेगरी होती है, वर्किंग Memory यानी primary memory, long term memory मतलब याद रखने वाली Memory. और ये चीज़ें आप कहाँ से एक्सेस करते हैं, इधर उधर देख दाख के, पढ़ के, ये सारी चीज़ करके आप क्या कर लेते हो। कुछ आप करंट में, जैसे रोड में आप चल रहे हैं तो आपकी Memory कौन सी काम करेगी, वर्किंग Memory. परंतु कुछ अच्छी चीज़ हो जाती है, कुछ बुरी चीज़ हो जाती है, उसको आप स्टोर कर लेते हैं, तो वो कहाँ स्टोर करते हैं, लॉन्ग टर्म में। उसी प्रकार कंप्यूटर में टेम्परेरी स्टोरेज होती है, परमानेंट होती है, जो कि इनपुट डिवाइसेस से मिल जाती है। तो चलिए यहाँ पे जानते हैं। सबसे पहली बात करें तो डिवाइस मतलब एक प्रकार से यह डिवाइस इनपुट डिवाइस के द्वारा जो भी डाटा प्राप्त किया जाता है, इंस्ट्रक्शन प्राप्त किया जाता है, उसे स्टोर करने का काम करती है और इसे कंप्यूटर की याददाश्त के रूप में जाना जाता है। जैसे इसे हम कंप्यूटर की Memory बोल देते हैं। सीपीयू के साथ में इनबिल्ट होती है और कुछ अलग भी होती है। जैसे सीपीयू के साथ में इनबिल्ट होती है उसे क्या बोल देते हैं, बफर Memory, रजिस्टर या जो भी।
परंतु अलग से जो होती है, जैसे प्राइमरी Memory रैम होती है, इंटरनल Memory इसे बोला जाता है, जो निर्देशों को, सूचनाओं को, परिणामों को स्टोर करने का काम करती है। तो यहाँ पे Memory जब स्टोर करेगी तो कुछ ना कुछ डाटा स्टोर करेगी। डाटा स्टोर करेगी तो कितना करेगी, कैसे मापा जाएगा, मापने के लिए हम यूज़ करते हैं जीरो और वन, जिसे हम सिंपल बोल देते हैं बिट। क्या बोल देते हैं? जीरो और वन को बिट। और बिट जो होती है बाइनरी डिजिट कहलाती है, जिसको Memory को मापने के लिए यूज़ किया जाता है। हालांकि इसके आगे भी हम जो है बड़ी यूनिट देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर की यूनिट्स, मतलब Memory मापने की units, computer memory measurement unit. सबसे पहली जो यूनिट होती है कंप्यूटर Memory मापने के लिए बिट होती है, जिसको हम जीरो या वन से डिनोट करते हैं। जीरो और वन को क्या बोल देते हैं? कंप्यूटर की बाइनरी डिजिट्स या बिट। चार बिट मिल जाए, यानी कि जीरो वन जीरो वन इस प्रकार से चार मिल जाए तो क्या बन जाती है? एक निबल बन जाती है। इसके अलावा आठ बिट मिल जाए, चार को डबल कर दो तो वो एक बाइट बन जाती है। एक बाइट को अगर दस सौ चौबीस गुणा कर देते हैं तो आपको एक के बी देखने को मिल जाती है, किलो बाइट। दस सौ चौबीस के बी से मिलकर एक एम बी बन जाती है, दस सौ चौबीस एम बी से मिलकर एक जी बी यानी गीगाबाइट, दस सौ चौबीस बी बी, जी बी से मिलकर क्या बन जाती है? एक टी बी बन जाती है, टेराबाइट। फिर उसके बाद दस सौ चौबीस टी बी से एक पी बी यानी पेटाबाइट। ऐसी प्रकार चलते चलते देखिए एक्साबाइट है, जेटाबाइट है, योटाबाइट है, ब्रोंटोबाइट। लास्ट में दस सौ चौबीस ब्रोंटोबाइट मिलकर क्या बन जाती है? एक जियोबाइट। तो सबसे बड़ी Memory मेजरमेंट यूनिट क्या है? वन जियोबाइट है, और सबसे छोटी वन बिट है। ठीक है, तो याद रखना ये चीज़ है। इसी प्रकार कैलकुलेशन आप थोड़ा सा ध्यान रख लें, एक के बी बराबर दस सौ चौबीस बाइट, एक एम बी बराबर दस, एक प्रकार से हम बोलें दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर बाइट हो सकता है। फिर एक जी बी बराबर जो बाइट होगी वो ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगी, मतलब इसमें हम दस सौ चौबीस का गुणा कर देंगे। तो इतना बड़ा ज़्यादा याद नहीं रखना है, बस थोड़ा सा। तो Memory दो कैटेगरी में, एक तो प्राइमरी Memory होती है और एक होती है सेकेंडरी Memory. प्राइमरी Memory के अंतर्गत आपको सीपीयू की Memory जो कि रजिस्टर होती है, कैश होती है, जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा, ठीक है, पूरी सीरीज़ में आप पीछे की क्लास देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद सेकंड जो होती है वोलेटाइल होती है, जिसे अस्थायी Memory बोल देते हैं, जैसे रैम है, रैम में आपकी एस रैम है, डी रैम है और वर्चुअल रैम, ये सारी रैम देखने को मिल जाती है। नॉन वोलेटाइल में आपको रोम देखने को मिल जाती है, रोम मतलब रीड ओनली Memory, रैम मतलब रैंडम एक्सेस Memory. तो पी रोम, ई पी रोम और डबल ई पी रोम देखने को मिल जाती है। ऐसे ही सेकेंडरी Memory में आपको दो मिल जाती है, एक तो सिक्वेंशियल क्रम अनुसार, ठीक है, दूसरी मिल जाती है डायरेक्ट, कहीं से भी स्टोर करना, कहीं भी ऐसे रिट्राइव करना। तो इसमें मैग्नेटिक टेप आते थे पहले के समय में, जिसको सीक्वेंस में रील आती थी ना टेप रिकॉर्डर में, सीक्वेंस में स्टोर होता था, सीक्वेंस में रिट्राइव होता था। पर डायरेक्ट एक्सेस में आ गई मैग्नेटिक डिस्क, जिसमें आपको हार्ड डिस्क देखने को मिली, फ्लॉपी डिस्क देखने को मिली। उसके अलावा फ्लैश ड्राइव भी यहाँ पे देखने को मिली, यहाँ पे डायरेक्ट के अंतर्गत ही फ्लैश ड्राइव देखने को मिली। फ्लैश ड्राइव बोले तो एस एस डी, ठीक है, एस एस डी जो है सेकेंडरी स्टोरेज देखने को मिल जाती है कंप्यूटर में। फिर ऑप्टिकल डिस्क है, C D, D V D, Blu ray disc है, एच वी डी है, एच वी डी हालांकि बंद हो गई है पर हम देखेंगे। सी डी रोम है, सी डी के अंतर्गत C D R, C D rewritable, D V D उसी प्रकार सी डी है जिस प्रकार डी वी डी है। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे Memory की। तो सीपीयू के अंतर्गत खुद की अपनी Memory होती है जिसे हम रजिस्टर बोलते हैं, और एक सीपीयू के अंतर्गत एक और Memory होती है जो सीपीयू की Memory कहलाती है कैश Memory. तो ये दोनों Memory किसकी होती है? मेन Memory से डेटा को ले जाने का काम करती है कैश, और इसके अंतर्गत कुछ डाटा स्टोर करना तो रजिस्टर। और मेन Memory जितने भी इंस्ट्रक्शन यूज़र ने दिए हैं उनको स्टोर करने का काम करती है, और सेकेंडरी Memory परमानेंट स्टोर करने का काम करती है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं रैम की। तो रैम में एस रैम डी रैम होती है। तो यहाँ देखिए रैम के कुछ प्रकार है डी रैम के, double data rate, double data rate two, double data rate three, double data rate four और डबल डेटा रेट फाइव भी आ गई, डी डी आर फाइव। ये रैम के प्रकार हैं रैंडम एक्सेस Memory के। उसी प्रकार हम देखें यहाँ पे तो रैम क्या काम करती है, जितना भी डाटा है यूज़र के द्वारा दिया गया उसको स्टोर करती है, कैश के द्वारा सीपीयू में जाता है और हार्ड डिस्क में परमानेंट स्टोर होता है, और सेकेंडरी स्टोरेज आपकी जो है ऑफलाइन कहलाती है। प्राइमरी Memory हमने देख लिया, डायनेमिक रैम जो है और स्टैटिक रैम के बारे में बात कर लेते हैं। डायनेमिक रैम को डी रैम के नाम से जाना जाता है, और ये जो होती है बार बार, मतलब जैसे रहता है ना, बार बार रिफ्रेश करने या विद्युत आवेशित करने की ज़रूरत पड़ती है, तो डी रैम को ज़्यादा पड़ती है, और जितने बार डाटा मतलब विद्युत आवेशित होगा उतनी बार डाटा इरेज हो जाएगा, तो डी रैम ये काम करता है। उसके बाद हम एस रैम की बात करें तो एस रैम डी रैम से ज़्यादा देर तक स्टोर करती है, हालांकि है तो प्राइमरी Memory, तो इसको विद्युत आवेशित करने की ज़रूरत यानी रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं होती बार बार, तो इसलिए ये जो है काफ़ी महंगी होती है। उसके बाद एस रैम और डी रैम में आप अंतर यहाँ पे पढ़ लेना, मैंने दोनों के अंतर जो है बता दिया हूँ। वर्चुअल रैम जो होती है, होती नहीं है रैम, बस वर्चुअल रैम हम बना लेते हैं। कैसे? हार्ड डिस्क या एस एस डी का कुछ पार्ट जो प्रोसेसिंग के लिए यूज़ किया जाता है समय समय पर, पर वापस दे दिया जाता है, उसे वर्चुअल रैम बोलते हैं। जैसे मोबाइल में आप अभी खरीदते हो आठ जी बी रैम, और क्या बोल देते हैं सोलह जी बी तक इसको अपग्रेड कर सकते हैं, यानी कि आठ जी बी और प्लस हो सकती है। तो जो प्लस होने वाली रहती है वो Memory का पार्ट है, किसका? स्टोरेज का। तो जो आठ जी बी है वो कहलाती है वर्चुअल Memory. समझ गए आप? चलिए आगे चलते हैं। रोम, रीड ओनली Memory, जितने भी परमानेंट जो आपके प्रोग्राम होते हैं, जो बायोस प्रोग्राम होते हैं, वो सब कौन स्टोर करता है? रीड ओनली Memory, यानी कि इसमें स्टोर डाटा को हटाया नहीं जा सकता, पर ई पी रोम से हटाया जा सकता है। इरेजेबल, वोलेटाइल, जो है एक प्रकार से erasable programmable read only memory, तो इसमें अल्ट्रावायलेट किरणों के माध्यम से हटाया जा सकता है, और डबल ई पी रोम में कुछ आपको इलेक्ट्रिकली तरंगों के माध्यम से इसको हटाया जा सकता है। तो तीनों के बारे में आप यहाँ से देख सकते हैं। पी रोम में डाटा हटाया नहीं जा सकता एक बार स्टोर करने के बाद। सेकेंडरी Memory की बात करें तो सेकेंडरी Memory परमानेंट स्टोरेज कहलाती है। जैसे आप देखोगे तो हार्ड ड्राइव यानी कि हार्ड डिस्क देखने को मिल जाता है, solid state drive, pen drive है, एसडी कार्ड है, सीडी, डीवीडी, फ्लॉपी डिस्क है, टेप ड्राइव, ये सब मिल जाते हैं आपको किसमें? सेकेंडरी स्टोरेज में। तो हार्ड डिस्क आप देखोगे कुछ इस प्रकार से प्लेटर्स होती है जो क्या करती है, जितनी अधिक प्लेट होगी उतना ज़्यादा स्टोर करेगी। और एसएसडी इस प्रकार से चिप लेवल में देखने को मिल जाती है, सेमीकंडक्टर में, ठीक है, सिलिकॉन की बनी होती है। तो ये जो एसएसडी है वो ज़्यादा कैपेबल है किससे? हार्ड डिस्क से। महंगी भी है, सिंपल सी बात है, ज़्यादा स्पीड से स्टोर करती है, ज़्यादा स्पीड से रिट्राइव करती है। तो दोनों में आप यहाँ अंतर देख सकते हैं।
हार्ड डिस्क का स्ट्रक्चर देखोगे तो ये प्लेटर्स है जो हमने देखे थे, ये वाली, ये ऐसी कसी होती है, जहाँ कसी होती है उसे स्पेंडल बोलते हैं, जहाँ से डेटा रीड राइट होता है उसे रीड राइट हेड बोल देते हैं, और जहाँ पे ये सारे रीड राइट हेड कसे होते हैं उसे आर्म असेंबली बोल देते हैं। और ये जो कंप्लीट सिलेंडर होता है, अब यहाँ पूरा जो सर्कल है इसे क्या बोल देते हैं, ट्रैक, और छोटे-छोटे भागों को बोल देते हैं सेक्टर। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। तो हार्ड डिस्क के बारे में आप यहाँ पे देख सकते हैं, जितनी ज़्यादा इसकी स्पीड होगी, राउंड पर मिनट होगा, रेवोल्यूशन पर मिनट होगा, जैसे चौवन सौ आर पी एम और बहत्तर सौ, तो बहत्तर सौ वाली की स्पीड ज़्यादा तेज़ होगी, महंगी भी होगी, ठीक है। हालांकि अभी हार्ड डिस्क का चलन कम हो रहा है धीरे धीरे, क्योंकि इसकी जगह किसने ले ली है, एस एस डी ने। एस एस डी जो है काफ़ी थोड़ी सी महंगी होती है, परंतु स्पीड इसकी काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान में रख सकते हैं। इसकी संरचना आप देख लेना। सॉलिड स्टेट ड्राइव जैसे कि मैंने बताया, ये जो होती है आपकी परमानेंट स्टोरेज होती है, हार्ड डिस्क का अपग्रेडेबल वर्जन है, और इसके कुछ प्रकार भी होती है, जैसे आप यहाँ देख लेना, साटा एस एस डी होती है, एम साटा होती है, एम टू होती है, एस एस एच डी होती है और एन वी एम ई। वर्तमान में एन वी एम ई ज़्यादातर चलन में है, ठीक है। इसके भी प्रकार आप जब एस एस डी लेते हैं तो आप ध्यान में रखकर लिया करो। कुछ में एन वी एम ई नहीं लगती है तो साटा एस एस डी लग जाती है, एम डॉट टू लग जाती है, कोई दिक्कत नहीं। इनके बारे में आप एक बार पढ़ सकते हैं। फिर जो है आपको दोनों में अंतर दिखेगा, तो अंतर आप एक बार देख लेना ताकि समझ में आ जाए। टेप ड्राइव तो आपको पता है, टेप ड्राइव या टेप डिस्क, मैग्नेटिक टेप, जो रील कैसेट आती थी उसमें जो स्टोरेज होती थी वो मैग्नेटिक टेप कहलाता था। इसके अलावा आपको फ्लॉपी डिस्क दिखेगी। सीडी के पहले जो चलन में थी वो फ्लॉपी डिस्क थी, इसकी सन जो थी चार दशमलव एक प्रकार से चार एम बी के आसपास स्टोरेज हुआ करती थी। परंतु सीडी में आप देखोगे तो सीडी में आपको स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। सीडी में स्टोरेज की बात करें तो सीडी में आपको सात सौ एम बी स्टोरेज मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा हो गई। किसने बनाया था, कब बनाया था, तो देखिए यहाँ पे आपको उन्नीस सौ बयासी में कॉम्पैक्ट डिस्क जो है यहाँ पे बनाई गई थी। उसके अलावा आप देखोगे यहाँ पे डीवीडी, डीवीडी की कैपेसिटी चार दशमलव सात जी बी और डबल साइडेड में ज़्यादा होती है। दोनों में अंतर आप देख सकते हैं। साथ ही दोनों के प्रकार आप देखें यहाँ पे अलग-अलग प्रकार से होती है। रीड ओनली मेमोरी होती है, रीडेबल होती है, रीराइटेबल होती है, ऐसे डीवीडी होती है। उसके अलावा यहाँ देखोगे तो ब्लू रे डिस्क, ये H D, full H D quality में अगर मूवी स्टोर करना है तो आपको ब्लू रे डिस्क की ज़रूरत पड़ती है। तो सी डी, सी डी का upgradable version D V D, D V D का अपग्रेडेबल वर्जन ब्लू रे डिस्क। और एक और डिस्क आई थी जिसका नाम था एच बी डी। यहाँ देखिए ब्लू रे डिस्क और डी वी डी में अंतर देख लेना आप। यहाँ पे एच बी डी की बात करें, हालांकि चलन में नहीं है, परंतु ये चार टी बी तक का डाटा स्टोर करती थी, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्टोर करती थी ये। और ये जो है कंपनीज बंद हो गई है, मतलब बैंकरप्ट हो गई है, तो ये नहीं बनती है। ऐसे पेन ड्राइव आप देख सकते हैं, पेन ड्राइव यूज़ करते होंगे, आपने देखा भी होगा। फ्लैश ड्राइव होती है, अलग-अलग कैपेसिटी में देखने को मिल जाती है। सबसे ज़्यादा चलन में सैंडिस्क की पेन ड्राइव है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसकी संरचना आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेमोरी कार्ड जो आप यूज़ करते हैं अपने मोबाइल में, तो ये कैमरा के भी हो सकते हैं और मोबाइल के भी। तो मेमोरी कार्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद एसडी कार्ड जो उसके अलग अलग प्रकार है। आपके मोबाइल में छोटा कार्ड यूज़ होता है तो छोटे कार्ड को हम बोल देते हैं यहाँ पर सबसे छोटा वाला जो होता है micro micro SD card. Mini आता है उससे बड़ा यानी मंझला कार्ड, और बड़ा जो है कैमरे में यूज़ होता है। अब इसकी स्पीड भी आप देख लेना, आ, मतलब कौन सी क्लास का क्लास, जब भी आप कार्ड लो तो क्लास आप ध्यान में रखना। जैसे देखिए यहाँ पे हम कार्ड देखेंगे तो क्लास टेन लिखिए। क्लास टेन मतलब आप देखोगे तो क्लास टेन जो है दस एम बी पर सेकेंड का डाटा फुल एच डी जो है रिकॉर्डिंग हेतु उपयोग किया जाता है। फिर आप ऐसे जो है एडवांस वाले लोगे तो इसकी स्पीड काफ़ी बढ़ जाएगी। जैसे जैसे क्लास बढ़ती है उसके कार्ड की जो आ, मतलब प्राइस है वो भी बढ़ जाती है। अब प्राइमरी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी में अंतर एक बार पढ़ लेना, दोनों चीज़ें दी हुई है। हम बात कर लेते हैं इनपुट डिवाइस की कुछ। तो इनपुट डिवाइस क्या होती है? कंप्यूटर में प्रोसेसिंग से पहले जब भी हम कोई डाटा उसको प्रोवाइड करते हैं तो वो किसी न किसी डिवाइस से करते हैं, उन डिवाइसेस को इनपुट डिवाइस बोलते हैं। तो इनपुट डिवाइस के बारे में देखोगे तो इनपुट डिवाइसेस में सबसे पहले दिख जाती है कीबोर्ड। कीबोर्ड के बारे में मैंने अलग से एक क्लास लिया हूँ जिसमें मैंने पूरी की समझाया हूँ। कीबोर्ड एक टाइपिंग इनपुट डिवाइस है जिसके अंतर्गत बहुत सारी की होती है। जैसे आप देखोगे तो इस की के बारे में हम देख लेते हैं। चलिए, कीबोर्ड को बनाने का काम किया था क्रिस्टोफर लेथम सोल्स ने, ठीक है, अठारह सौ अड़सठ में, ये आपको ध्यान रखना है। और कीबोर्ड के बारे में देखें तो इसके अलग अलग पैटर्न होते हैं, क्वालिटी, एजोर्टी, ड्वार्फ। तो हमारे तरफ क्वालिटी यूज़ होता है। यहाँ देखिए कीबोर्ड को जब हम अटैच करते हैं तो उसको साधारण नॉर्मल कीबोर्ड बोलते हैं, वायर के थ्रू, वायरलेस होती है और एक ऑर्गोनॉमिक होती है। तो हम यूज़ करते हैं वायरलेस, वायर वाली और वायरलेस वाली। जब हम वायर की बात करें तो उसको यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हैं, पी एच टू से कनेक्ट कर सकते हैं या सीरियल कनेक्टर से। ये उसके केबल के प्रकार हो गए कीबोर्ड के। कीबोर्ड में अलग अलग की होती है, जैसे फंक्शन की, टाइपिंग की, कंट्रोल की, नेविगेशन की, इंडिकेटर और न्यूमेरिक कीपैड। तो आप यहाँ देखोगे तो आपको कीबोर्ड में अलग अलग की देखने को मिलेगा। जैसे हम एक कीबोर्ड देखते हैं, चलिए मैं कीबोर्ड दिखाता हूँ आपको। चलिए यहाँ पे हम कीबोर्ड देखते हैं तो एक उदाहरण के लिए जो ऊपर वाली की होती है फंक्शन की कहलाती है, ये इंडिकेटर लाइट कहलाती है, न्यूमेरिक कीपैड होती है। यहाँ पे देखोगे नेविगेशन की है, अल्फा न्यूमेरिक की, टाइपिंग की, कुछ कंट्रोल कीज़ हो जाती है, कुछ स्पेशल कीज़ हो जाती है, सब की आपको मिल जाती है कंप्यूटर के कीबोर्ड में। कीबोर्ड में जो की है उसका यूज़ कैसा है उसके लिए अलग क्लास है, तो उसको मैं शेयर कर दूंगा आपको टेलीग्राम पे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूंगा, या आई बटन में जाकर आप देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे कीबोर्ड के बारे में हमने बेसिक चीज़ें देखे। अब माउस, माउस आप चलाते होंगे, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है जिसका यूज़ किया जाता है क्या, ये पॉइंटिंग के लिए। जैसे माउस देखोगे इसमें लेफ्ट बटन होती है, राइट बटन होती है, इसके बारे में भी मैंने विस्तार से समझा हूँ पेंट ब्रश के साथ में। तो लेफ्ट वाले से लेफ्ट क्लिक होता है, राइट वाले से राइट क्लिक, स्क्रॉल यानी कि व्हील होता है और बॉडी होती है। तो इसके कुछ कार्य है वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। कार्य में देखोगे click, double click, left click, right click, उसके अलावा आप देखोगे स्क्रॉलिंग, ड्रैग और ड्रॉप भी कर सकते हैं।
सबसे पहले जो माउस आते थे वो मैकेनिकल माउस कहलाते थे, फिर ऑप्टिकल माउस आ गए, फिर वायरलेस माउस अभी देखने को मिल जाते हैं। जॉयस्टिक गेम खेलने के लिए मुख्य रूप से इनपुट डिवाइस यूज़ की जाती है, जिसमें अलग अलग प्रकार के ट्रिगर होते हैं, वन टू थ्री में आपको देखने को मिल जाते हैं। गेम वीडियो गेम में देखे होंगे ना इस प्रकार का। उसके अलावा ट्रैक बॉल होती है, माउस का उल्टा फॉर्म। ट्रैक बॉल में भी जो है माउस के जैसे ही कुछ फंक्शन होते हैं, जैसे आपको लेफ्ट बटन मिल जाती है, राइट बटन, बहुत सारी बटन यहाँ पे मिल जाती है। हालांकि इसका जो है यूज़ हम ज़्यादा नहीं करते हैं क्योंकि आज की डेट में लैपटॉप में टच पैड देखने को मिल जाता है। तो टच पैड जो है, जो ट्रैक बॉल है उसका अपग्रेडेबल वर्जन है, जैसे ट्रैक पैड भी हम बोल सकते हैं। तो ये ट्रैक बॉल है। लाइट पेन, जैसे मैं ग्राफिक्स टैबलेट से स्क्रीन पर लिख पा रहा हूँ, जैसे ये देखिए जो भी चीज़ें मैं लिख पा रहा हूँ उसी प्रकार ये पेन जो है यूएसबी से कनेक्ट होता है और स्क्रीन पे हम लिख पाते हैं, इसलिए इसे लाइट पेन बोल देते हैं। ठीक है, लाइट पेन के बाद टच स्क्रीन, टच स्क्रीन से आप जो है भली भांति जो है परिचित होंगे, जिससे आप टच करते हो और वहीं पे आपको दिखाई देता है। उसके अलावा आपको स्कैनर, हार्ड कॉपी इमेज को सॉफ्ट कॉपी में बदलने के लिए स्कैनर की ज़रूरत पड़ती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर होता है जो आपके हाथों की जो एक प्रकार से रेखा है या फिंगर्स है उनको स्कैन करना करता है, सिंगल और मल्टीपल। इसके अलावा आपको आई स्कैनर मिल जाता है, आधार कार्ड सेंटर या आप लाइसेंस बनवाने जाओ वहाँ पे, ठीक है, ये भी इनपुट करता है। बार कोड को स्कैन करने का काम बार कोड रीडर करता है। साथ ही आप देखोगे तो bar code optical mark reader, जितनी भी आपकी इस प्रकार की सीट होती है उसको स्कैन करने का काम कौन करता है, O M R, optical mark reader. फिर उसके बाद O C R, optical character recognition या रीडर क्या करता है, हार्ड कॉपी जो भी मटेरियल होता है उसे सॉफ्ट कॉपी में बदलने का काम करता है। इसके साथ ही आपको देखने को मिलेगा एम आई सी आर, चेक और डी डी में जो चुंबकीय नंबर्स होते हैं एम आई सी आर नंबर, उसको स्कैन करने का काम मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन या रीडर करता है। फिर क्विक रिस्पॉन्स कोड, ये भी एक प्रकार से हम इनपुट के लिए यूज़ करते हैं। भाई यहाँ पे स्कैन जैसे करें तो उसका डाटा हमारे पास आ जाता है पर्टिकुलर व्यक्ति का। इसके अलावा ए टी एम, ये भी इनपुट का काम करता है और आउटपुट का भी ये काम करता है। माइक्रोफोन, ये हमारी वॉइस को रिकॉर्ड करने का काम करता है। ग्राफिक्स टैबलेट इनपुट के लिए काम करता है, जो हम अभी लिख पा रहे हैं वो ग्राफिक्स टैबलेट के थ्रू है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे आउटपुट की। तो जब हम इनपुट देते हैं, प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेसिंग के बाद हमको जहाँ से परिणाम प्राप्त होता है वो किसी न किसी डिवाइस से प्राप्त होगा, उस डिवाइस को हम बोलेंगे आउटपुट डिवाइस। तो आउटपुट की बात करें तो आउटपुट में आपका सबसे पहली बार आ जाता है मॉनिटर, जो कि सॉफ्ट कॉपी आउटपुट हो जाता है। कार्ल फर्डिनांड ब्राउन के द्वारा इसको बनाया गया था पहली बार, ठीक है, मतलब पहला जो मॉनिटर है जिसे कैथोड रेज ट्यूब बोला गया था। कैथोड रेज ट्यूब बोले तो जो पिक्चर ट्यूब पीछे नहीं आते टीवी के आकार के, हालांकि टीवी भी स्मार्ट हो गई आज की डेट में, तो वो मॉनिटर जो पीछे आपका बहुत बड़ा भाग दिखता था वो कहलाते थे कैथोड रेज ट्यूब। वो तीन कलर में आते थे, मोनोक्रोम, मोनोक्रोम मतलब सिंगल कलर, ग्रे स्केल या ग्रे शेड में दिखाई देते थे, और कलर मॉनिटर जो कि आपके आर जी बी में दिखाई देते थे, रेड ग्रीन ब्लू में। तो इस प्रकार से आपको मॉनिटर कलर के अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। उसके बाद मॉनिटर को हम कैथोड रेज ट्यूब में बांट सकते हैं टेक्नोलॉजी के आधार पर, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले में बांट सकते हैं, एलईडी है, लिमिट लाइट एमिटिंग डायोड, ये काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। फिर कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी हो जाती है जैसे प्लाज्मा है, एलसीडी है, ओएलईडी है, डुअल मॉनिटर, ये सब हो जाते हैं आपके क्या मॉनिटर के प्रकार। कैथोड रेज ट्यूब को देख सकते हैं आप, फास्फोरस की परत होती है और यहाँ पावर कनेक्टर होता है, और यहाँ पे जो आपकी इलेक्ट्रॉन गन होती है वो बीम निकालती है किरणें, और टकरा टकरा के यहाँ पे पिक्चर बनती है इलेक्ट्रॉन बीम के द्वारा। तो ये हो जाता है आपका कैथोड रेज ट्यूब। इसी का अपग्रेडेबल वर्जन आया था कौन सा, एलसीडी, जो पहले चलता था। लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एक फ्लैट पैनल होता था, परंतु अगर कहीं थोड़ा सा ख़राब हो जाए तो पूरी स्क्रीन ख़राब हो जाती थी। इसके साथ ही अगला जो अपग्रेडेबल आया वो एलईडी आया, लाइट एमिटिंग डायोड, जो कि काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड है, अभी वर्तमान में यही टेक्नोलॉजी चल रही है। और आगे भी देखोगे तो प्लाज्मा है, साथ ही एलसीडी है और ओएलईडी टेक्निक आपको देखने को मिल जाती है। बहुत सारे लैपटॉप ओएलईडी टेक्निक से देखने को मिल जाते हैं। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके प्रकार। डुअल मॉनिटर, डुअल मॉनिटर बोले तो एक ही सिस्टम से मल्टीपल जो है मॉनिटर चलाना, डुअल मॉनिटर कहलाता है। साथ ही कुछ विशेषता होती है, जैसे पिक्सल की बात करें, पिक्सल है, रेजोल्यूशन है, रिफ्रेश रेट है, डॉट पिच है, interlacing, non interlacing, bit mapping, monitor size, aspect ratio. तो चलिए, पिक्सल का मतलब एक बड़ी इमेज बनाने के लिए एक छोटे से डॉट की आवश्यकता होती है, तो उस डॉट को हम क्या बोलेंगे, पिक्सल। और रेजोल्यूशन की बात करें तो एक स्क्रीन पर एक से अधिक ज़्यादा पिक्सल होंगे तो एक संख्या, मान लो एक में 500 पिक्सल है और एक स्क्रीन पे जो है 100 पिक्सल है, तो अब मुझे बताइए भीड़ कहाँ होगी, भीड़ यहाँ होगी। तो जहाँ भीड़ ज़्यादा होगी पिक्सल की, उसकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी होगी, और पिक्चर क्वालिटी अच्छी इसका मतलब रेजोल्यूशन हाई, और यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी अच्छी नहीं होगी यानी कि रेजोल्यूशन कम होगा। तो पिक्चर की क्वालिटी को या स्क्रीन की क्वालिटी को दिखाने के लिए हम रेजोल्यूशन की सहायता लेते हैं। जैसे यहाँ देखिए, आप जब वीडियो देखते होंगे तो 144 में देखे तो फटाफटा दिखता, थोड़ा अच्छा, फिर थोड़ा अच्छा, फिर और अच्छा, और अच्छा, और फुल एच डी, यहाँ फोर के तक आ गई है कहानी। तो आप अपनी कैपेसिटी के हिसाब से देख सकते हैं, पर ध्यान रहे आप इसी में देखा करो, इसमें ना तो कम होता ना ज़्यादा, एक स्टैंडर्ड। परंतु यदि इसमें देख लिए इसमें तो आपका डाटा जो है तुरंत ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, रिफ्रेश रेट, एक पिक्चर मॉनिटर पर बदलती है तो उसे रिफ्रेश रेट बोलते हैं, यानी कि एक पिक्चर आती है और एक पिक्चर आती है, जाने के बाद आती है, कितनी देरी में आए। तो जिसकी रिफ्रेश रेट ज़्यादा होगी, जैसे 240 हर्ट्स है, तो मतलब पिक्चर जल्दी जल्दी बदल रही है तो पिक्चर क्वालिटी अच्छी होगी स्क्रीन की, और कम होगी तो कम में मतलब क्या होगी, थोड़ी सी दिक्कत करेगा। डॉट पिच मतलब एक डॉट से दूसरे डॉट की दूरी को मापने के लिए क्या करते हैं हम, डॉट पिच की सहायता लेते हैं।
इंटरलेसिंग, नॉन इंटरलेसिंग, पहले चलता था सिर्फ टेक्स्ट में, आप कोई भी चीज़ों को दिखाने का प्रोग्रेसिव स्कैन देखने को मिल जाता है। जैसे प्रोग्रेसिव आई स्कैन होता है ना, मतलब हमारा जो लेंस होता है प्रोग्रेसिव का दूर और पास का, उसी प्रकार आज की टेक्निक को नॉन इंटरलेसिंग टेक्निक बोल देते हैं। नेक्स्ट है बिट मैपिंग। अभी पहले सिर्फ जो है आपकी क्या मापी जाती थी टेक्स्ट को, यहाँ पे क्या किया जाता था, मॉनिटर किया जाता था या फिर टेक्स्ट को दिखाया जाता था, पर आज की डेट में सारी चीज़ों को दिखाया जाता है, उसी को हम बिट मैपिंग बोल देते हैं। मॉनिटर साइज़ तो अलग-अलग हो सकते हैं, ज़्यादातर सिक्सटीन रेशो नाइन होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज़ का। स्पेक्स रेशो भी आप देख सकते हैं। वीडियो स्टैंडर्ड में आपको सबसे पुराना जो था सीजीए, मतलब ये टेक्नोलॉजी ऐसी थी कि भाई एक स्क्रीन पर जो है, मतलब आप देखोगे, हम स्क्रीन पर देखें तो 1920 और 1080 ये होगा पिक्सल की संख्या। तो यही पहले क्या थी, मान लो 200 गुणित तीन सौ इस प्रकार के हुआ करती थी, या 300 गुणित दो सौ। तो शुरुआत में सीजीए आया था, पुराना डिस्प्ले क्वालिटी स्टैंडर्ड हुआ करता था, फिर इन्हेंस हुआ, फिर वीडियो ग्राफिक्स बीजीए बोल देते हैं। उसके अलावा बीजीए के बाद एचडीएमआई आ गया, तो धीरे धीरे करके एसबीजीए हो जाता है। तो अभी वर्तमान में आपको इससे भी ज़्यादा इसका जो है रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। तो ये सब स्टैंडर्ड्स है वीडियो दिखाने के लिए, आप इनको एक बार देख सकते हैं यहाँ पे सारी चीज़ें। प्रिंटर की बात करें तो प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग सॉफ्ट कॉपी ना करके हार्ड कॉपी के लिए किया जाता है। मतलब मॉनिटर क्या दिखाता है, सिर्फ आपको दिखाता है, पर ये प्रिंट करके देता है, यानी कि पेपर पर ला कर देता है, इसलिए इसे बोल देते हैं हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस। जैसे इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, नॉन इम्पैक्ट। तो इम्पैक्ट प्रिंटर की अगर बात करें तो जो प्रभाव छोड़ते हैं, सीधे मान लो कागज़ जा रहा है, कागज़ पर ऐसे ठक ठक करके हम अगर प्रिंट कर रहे हैं कुछ चीज़, तो क्या कहलाते हैं इम्पैक्ट। पर कागज़ पर सीधे स्ट्रोक ना करें और किसी अन्य चीज़ के माध्यम से इसको प्रिंट कर रहा है तो उसे हम बोल देते हैं नॉन इम्पैक्ट। तो इम्पैक्ट में आप क्या जाते हैं, dot matrix, daisy wheel, line, chain और ड्रम। अभी डॉट मैट्रिक्स आपको पोस्ट ऑफिस वगैरह में देखने को मिल जाता है, बाकी चीज़ें तो बहुत कम हो गया चलन। जैसे डॉट मैट्रिक्स ये प्रिंटर आपको ज़्यादातर देखने को मिल जाता है पोस्ट ऑफिस में, तो इसके बारे में आप देख सकते हैं। डेजी व्हील इस प्रकार से गुल, गुलबहार के जो फूल थे डेजी व्हील के, उसके आकार का होता है। देखिए सभी में अल्फ़ाबेट छपे, इसके कारण इसको डेजी व्हील कंप्यूटर बोला जाता है, डेजी व्हील प्रिंटर। उसके बाद लाइन प्रिंटर थे, लाइन प्रिंटर में ड्रम आ जाता है, चेन आ जाता है और बैंड आ जाता है। फिर आ जाते हैं नॉन इम्पैक्ट, तो जो सीधे कागज़ पर प्रभाव नहीं छोड़ते, जैसे लेज़र प्रिंटर, ये टोनर के माध्यम से लाइट फेंकता है और कागज़ आपका प्रिंट हो जाता है। फोटो भी इसी प्रकार वर्किंग करता है, फोटो प्रिंटर इंक के द्वारा, इंक जेट है, पोर्टेबल है, मल्टी फंक्शनल है, थर्मल है, ये सब जो है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं। जैसे लेज़र प्रिंटर आपने देखा होगा, फोटोकॉपी मशीन, कागज़ जाता है, फिर अंदर कुछ प्रोसेसिंग होती है लेज़र के माध्यम से, कागज़ प्रिंट होकर आता है। अब लेज़र के माध्यम से प्रिंट होता है तभी तो आप कागज़ छूते तो गर्म लगता होगा, तो इसलिए इसे जो है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर बोला जाता है। डेली यूज़ के लिए ज़्यादातर इसका उपयोग किया जाता है। लेज़र प्रिंटर की कुछ विशेषताएं आप इसको पढ़ सकते हैं। थर्मल प्रिंटर छोटे-छोटे जैसे एटीएम में भी थर्मल लगा रहता है। फोटो प्रिंटर तो आप देखे ही होंगे जब आप फोटो प्रिंट करते हैं।
पोर्टेबल प्रिंटर कहीं सेमिनार वगैरह कहीं है या फिर कैंप वगैरह उसके लिए यूज़ किया जाता है। मल्टी फंक्शन में स्कैन, प्रिंट और फोटोकॉपी तीनों चीज़ें देखने को मिल जाती है। थ्री डी में थ्री डी आकार इस प्रकार प्रिंट किया जाता है। कुछ अदर आउटपुट डिवाइस की बात करें तो अदर आउटपुट में आपके जो है प्लॉटर आ जाते हैं, जो स्टिकर वगैरह छपते हैं लोगो या फिर आप जो गाड़ी के सामने चिपकाते हैं वो प्लॉटर में हो जाते हैं। प्लॉटर, ड्रम पेन प्लॉटर आ जाता है और फ्लैट बेड, दोनों दो प्रकार के प्लॉटर आते हैं। साउंड कार्ड जो साउंड को प्रोड्यूस करता है, जैसे ये एक्सटर्नल वाला और ये इंटरनल वाला होता है। और स्पीकर की बात करें जो हमको सुनाई देता है, जैसे आपके मोबाइल में होता है। हेडफोन जिससे आप सुनते हो, ये चीज़ों के बारे में बताना तो ज़्यादा वो नहीं है। प्रोजेक्टर देखे होंगे आपने, प्रोजेक्टर इस प्रकार से छोटे को बड़ा करके दिखाता है। तो यहाँ लैंप होता है, लैंप जलता है, फिर देखिए यहाँ पे कंडेंसर लेंस होता है, फिर प्रोजेक्शन लेंस होता है और फिर बड़ी स्क्रीन पे ये डिस्प्ले करता है। उसके बाद माइक्रोफिल्म होती है, पहले चलता था वीसीआर वगैरह में, अभी वर्तमान में नहीं चलता। टच स्क्रीन भी आपने देखा होगा, आउटपुट भी इसका, इसको मतलब इनपुट और आउटपुट दोनों उपयोग किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की। चलिए कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान के अंतर्गत अब हम बात करते हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की। तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता क्या है? जिस प्रकार हम जो है इस पर देखिए यहाँ पे अगर किसी इंसान को काम दें तो वो काम कर लेता है इंस्ट्रक्शन के बाद, परंतु एक मशीन को काम करवाना है तो उसको कुछ ना कुछ प्रोग्राम देना होता है। प्रोग्राम बोले तो कुछ ना कुछ उसको हम काम देंगे या फिर कुछ ना कुछ उसमें प्रोग्रामिंग करेंगे। तो प्रोग्रामिंग करके हम कुछ ना कुछ ऐसा बंडल तैयार करते हैं, उस बंडल को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर कहते हैं। जैसे रोबोट से काम कराना तो उसके अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, कंप्यूटर से काम कराना तो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर मोबाइल से अगर काम कराना है तो हमको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना होता है। तो सॉफ्टवेयर जो होता है पर्टिकुलर हम देखें तो एक निर्देश होता है, निर्देश लाइन बाय लाइन ढेर सारे लिखे तो निर्देशों के क्रम को हम बोल देते हैं प्रोग्राम। प्रोग्राम ढेर सारे हो जाते हैं तो इन प्रोग्राम के समूह को हम बोल देते हैं सॉफ्टवेयर। जैसे हम सॉफ्टवेयर बोल देते हैं एम एस वर्ड को भी, एम एस वर्ड जिसमें हम काम करते हैं। अगर आपके मोबाइल की बात करें तो आपके पास व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप को भी हम सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन बोल देते हैं, जिसमें हम बहुत सारे काम कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं, वॉइस चैटिंग कर सकते हैं, वीडियो चैटिंग, स्टेटस लगा सकते हैं, ये बहुत सारे ब्रॉडकास्ट वगैरह ये सारी चीज़ तैयार कर सकते हैं। तो जिस प्रकार वर्ड है, जिस प्रकार व्हाट्सअप है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, सब क्या है, सॉफ्टवेयर है, जो विभिन्न प्रोग्राम को करने की क्षमता रखते हैं और हर एक प्रोग्राम में बहुत सारी लाइन्स ऑफ कोड होते हैं, उनको बोल देते हैं इंस्ट्रक्शन। तो चलिए सॉफ्टवेयर के बारे में बेसिक चीज़ पता हो गई। सॉफ्टवेयर की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो भाई कंप्यूटर को चालू करना है, लेटर टाइप करना है, चार्ट बनाना है, प्रेजेंटेशन, डेटा मैनेज करना है, इंटरनेट चलाना, सब के लिए सॉफ्टवेयर लगता है। तीन प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं। सबसे बेसिक जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे हमारे कंप्यूटर में उसे हम बोल देते हैं सिस्टम। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड्रॉयड है, मैक ओ एस है, आई ओ एस है, सभी चीज़ें क्या कहलाएगी, सिस्टम सॉफ्टवेयर। ट्रांसलेटर भी इसी में आ जाता है। फिर समय समय पे हमको उपयोग आ जाते हैं, जैसे एम एस ऑफिस है, फोटोशॉप है, पेज मेकर, कोरल ड्रा, ये सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। फिर मेंटेनेंस के लिए यूज़ किए जाते हैं वो सिस्टम टूल्स, एंटीवायरस वगैरह, वो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। तो ये तीन कैटेगरी में आ जाते हैं।
सिस्टम सॉफ्टवेयर में ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाता है, ट्रांसलेटर आ जाते हैं, लिंकर आ जाता है, लोडर, डीबगर, ये सारी चीज़ें आ जाती है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर को बंद अवस्था से चालू अवस्था में लाता है, कुछ बेसिक चीज़ें मैनेज करता है, कुछ बेसिक फंक्शनलिटी मैनेज करता है और ये जो सभी सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे बेस है जिसके अंतर्गत सारे फंक्शन मैनेज किए जाते हैं। ट्रांसलेटर एक लैंग्वेज को दूसरे लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, जैसे असेंबली लैंग्वेज को मशीन में बदलेगा, कंपाइलर सोर्स कोड को मशीन में बदलेगा और इंटरप्रेटर सोर्स कोड को मशीन में बदलकर एग्जीक्यूट कर देता है। तो ये तीनों आपके ट्रांसलेटर देखने को मिलेंगे। उसके बाद आप देखोगे कंपाइलर इंटरप्रेटर में अंतर। लिंकर जो है, जो भी ऑब्जेक्ट कोड में बदला गया है कंपाइलर के द्वारा, उसे लिंक करके ई में बदलता है और लोडर उसको एग्जीक्यूट करता है। ठीक है, लिंकर लोडर हमने देख लिए। अब जब भी एरर आती है तो उसको डीबग करने का काम करता है डीबगर। ठीक है, तो ये हो जाते हैं बेसिक रूप से सिस्टम सॉफ्टवेयर के पार्ट। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के पार्ट हमारी ज़रूरत के हिसाब से होते हैं, जैसे word processing software, M S Word वगैरह, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, D T P page maker वगैरह, फोटोशॉप है, मल्टीमीडिया जो हम वीडियो चलाते हैं, ऑडियो चलाते हैं, वो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, अकाउंटिंग टैली वगैरह है, जैसे एक्सेल टैली का लिए काम करता है, डेटाबेस सॉफ्टवेयर एम एस एक्सेस है, इंटरनेट से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, ये सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। इनके बारे में आगे आप एक एक करके विस्तार से यहाँ देख सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ लिखी हुई है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ आ जाती है हमारी मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। हमने देखे यहाँ पे मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर होते हैं, तो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की श्रेणी में आ जाते हैं। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर भी मल्टी आ, मतलब हमारे जो है आ, एक प्रकार से एप्लीकेशन में आ जाते हैं। अब मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है तो हमको यूटिलिटी की ज़रूरत पड़ती है। यूटिलिटी मतलब समय समय पर कंप्यूटर में टेम्परेरी फाइल हटाना हो, वायरस हटाना हो, उसको ट्रबल शूट करना हो, तो इन सब के लिए यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ आप लिस्ट भी देख सकते हैं, डिस्क डिफ्रेगमेंटर है, स्कैन डिस्क है, उसके बाद है डिस्क क्लीनअप है, एंटीवायरस है, डिस्क चेकर है, सिस्टम प्रोफाइलर है, वायरस स्कैनर है, डिस्क क्लीनर है। ये सब जो है सिस्टम यूटिलिटी टूल्स के पार्ट माने जाते हैं। तो यहाँ पे हमने बात करें किसकी, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर की, जो तीन कैटेगरी में बांटे जाते थे, कौन कौन से, सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। विस्तार से हम आगे जो है डिटेल में बात करेंगे। तो अभी आपको मैं बेसिक जानकारी जो देना चाहता था वो दे दिया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब बात करते हैं कंप्यूटर लैंग्वेज की, जिसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का नाम से भी जाना जाता है। जब भी हम कंप्यूटर में काम करते हैं तो हम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बात करते हैं, कैसे करते हैं, नॉर्मल। पर एक व्यक्ति अगर कंप्यूटर से बात कर रहा है तो वो किसी न किसी प्रोग्राम को लिखकर बात करेगा। प्रोग्राम को लिखना क्या कहलाता है, एक प्रकार से प्रोग्रामिंग कहलाता है। पर प्रोग्रामिंग के लिए कोई ना कोई लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ती है, तो उसे हम कंप्यूटर लैंग्वेज या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोल देते हैं। कंप्यूटर लैंग्वेज के अंतर्गत दो चीज़ें देखने को मिलेगी, कौन कौन सी, यहाँ पे हम बात करेंगे लो लेवल प्रोग्रामिंग की और एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग की। लो लेवल प्रोग्रामिंग में सबसे बेसिक मशीन लैंग्वेज आती थी और एक आती है असेंबली लैंग्वेज, जिसका उपयोग मशीन से थोड़ा upgrade mnemonic code, shortcut code के लिए यूज़ यूज़ किया जाता था।
फिर बाद में आई हाई लेवल प्रोग्रामिंग, जिसमें बेसिक है, सी है, C plus plus, COBOL, Fortran, Java, P H P, Python, जो वर्तमान में चल रही सभी लैंग्वेज को हाई लेवल क्षेत्र में बांट दिया जाता है। अब यहाँ देखिए, जैसे हम बात करें लो लेवल की, तो लो लेवल में क्या होता था, हम ओवरव्यू समझ लेते हैं। जैसे मशीन की बात करें, मशीन लैंग्वेज में जब कोड लिखा जाता था तो वो जीरो वन जीरो वन में लिखा जाता था, क्योंकि सिंपल सी बात है, मशीन भी यही समझती है और हम भी वही लिख रहे हैं, तो बीच में ट्रांसलेटर लगेगा क्या? नहीं लगेगा। अब इसमें परेशानी हुई तो एक लैंग्वेज बनाई गई जिसका नाम था असेंबली लैंग्वेज, जिसमें कोड इस प्रकार शॉर्टकट लिखा जाने लगा। अभी शॉर्टकट लिखने से हमारा तो थोड़ा फ़ायदा हुआ, पर कंप्यूटर समझेगा क्या? नहीं। तो बीच में क्या लगेगा? ट्रांसलेटर, जिसे असेंबलर बोला जाता था। फिर इसमें भी कठिनाई हुई तो इसको और सरल किया गया, जिसका नाम था हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जिसमें कोड हमारी भाषा में लिखा जाने लगा थोड़ा थोड़ा, जैसे जावा, सी, सी प्लस प्लस है, फोर्ट्रान है। तो इनमें जो कोड लिखा जाने लगा वो हमारे लिए सरल हो गया, पर कंप्यूटर के लिए बहुत कठिन हो गया। तो बीच में फिर यूज़ किया जाने लगा ट्रांसलेटर, जिसका नाम था कंपाइलर, और एक था इंटरप्रेटर। तो आप यहाँ बेसिक ओवरव्यू समझ गए होंगे तीनों प्रोग्रामिंग का, ठीक है। मशीन लैंग्वेज में कैसे कोड लिखा जाता है जीरो वन में, इसमें ट्रांसलेटर नहीं लगता, ठीक है। असेंबली लैंग्वेज में कोड लिखा जाता है न्यूमेनिक कोड, और जिसमें ट्रांसलेटर लगता है जिसका नाम है असेंबलर, ठीक है। और हाई लेवल प्रोग्रामिंग में जो हम कोड लिखते हैं उसमें भी ट्रांसलेटर लगता है जिसका नाम है कंपाइलर और इंटरप्रेटर। तो यहाँ देखिए, जो हाई लेवल प्रोग्रामिंग है उसमें जो कोड लिखा जाता है वो तो ठीक है, पर दो कैटेगरी में है, थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज और एक फोर्थ की। तो थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज क्या थी, जिसमें आपको कंसोल, जैसे हम मैं स्टार्ट करके बताऊं सी एम डी, ये सी एम डी, इसमें देखो माउस का यूज़ नहीं होगा। माउस का यूज़ होगा क्या, मान लो हम यहाँ पे लिख देते हैं डी आई आर, देखिए डी आई आर लिखा गया, सी एल एस लिखे, तो ये सारी चीज़ें कोडिंग से चल रही। तो इस प्रकार की लैंग्वेज को थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज बोलते थे। परंतु कुछ आ गई ग्राफिक्स वाली, जो विजुअल बेसिक है, माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो में चलती है, तो वो कहलाती फोर्थ जनरेशन की। तो हाई लेवल प्रोग्रामिंग में आप देखोगे कंपाइलर यूज़ किया जाता है और एक इंटरप्रेटर। कंपाइलर सोर्स कोड को मशीन कोड में बदल देता है कंप्लीट, और इंटरप्रेटर सोर्स कोड को मशीन कोड में बदलता है एक एक करके, और एक एक करके रन भी कराता है। बस इतना सा अंतर है। तो देखिए थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज इस प्रकार से लिखी जाती थी। फोर्थ जनरेशन की लैंग्वेज जो है इस प्रकार से आप देख सकते हैं, I D E, integrated development environment कैसा हो गया था, जी you I. Ji you आई मतलब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। और पिछली वाली जो थी यहाँ पे था सी यू आई, यानी कि कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस, ये आप समझ सकते हैं। फिर उसके बाद फ़ायदे नुकसान यहाँ दिए हुए हैं। देखिए यहाँ फोर्ट्रान के बारे में दिया है, फार्मूला ट्रांसलेशन जो हाई लेवल क्षेत्र में देखने को मिल जाती है, लोगो है, किसने बनाया था, क्या बनाया था, ये आप पढ़ लेना एक बार। कोबोल है, बेसिक है, पास्कल है, सी लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस है, जावा है, एल्गोले एल्गोएल है, यानी कि अर्थमेट एल्गोरिदमिक लैंग्वेज बोलते हैं इसे। फिर उसके बाद है कॉमन अर्थमेटिक लैंग्वेज, फिर प्रोग्रामिंग इन लॉजिक, उसके बाद सी शार्प है, आर पी जी है, लिस्प है। लिस्प एक ए आई के लिए यूज़ किया जाने वाली लैंग्वेज है, ठीक है, जैसे जिसे बनाया था जॉन मैकार्थी ने, तो ये आप समझ सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ हमने बात की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या कंप्यूटर लैंग्वेज की। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
चलिए अब बात करते हैं कंप्यूटर के अंतर्गत कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन को डेटा कम्युनिकेशन भी बोलते हैं। सिंपल अगर बात करें, एक व्यक्ति जब दूसरे से बात करता है तो कहीं ना कहीं ये कम्युनिकेशन है, परंतु यही व्यक्ति अगर बीच में कंप्यूटर का उपयोग करके बात कर लेते हैं तो उसे हम डेटा कम्युनिकेशन या एक प्रकार से हम इंटरनेट के थ्रू कम्युनिकेशन बोल देते हैं। तो सूचनाओं का आदान प्रदान मतलब कम्युनिकेशन। तो सिंपल हम बोलेंगे एक प्रकार से कम्युनिकेशन का यूज़ क्या है भाई, आज की डेट में बिना कम्युनिकेशन के पूरा सिस्टम जो है अवरुद्ध हो जाएगा, पूरा सिस्टम जो है काम करना बंद कर देगा। तो इतनी ज़रूरत है हमको कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन प्रोसेस में आपको तीन चीज़ें देखने को मिल जाती है। एक तो मिल जाती है डिलीवरी, एक्यूरेसी, टाइमलाइननेस। मतलब डिलीवरी मतलब जिस व्यक्ति के द्वारा भेजा गया है उसी व्यक्ति को मिले, डिलीवर हो। जिस आ, मतलब जिस फॉर्म में सूचना भेजी गई, मान लो दस प्रोडक्ट किसी को भेजा गया, दसों सामने वाले को मिले तो वो एक्यूरेट कहलाता है। और पाँच दिन में पाँच दिन के लिए टारगेट बना के भेजा गया तो पाँच दिन में उसको मिल जाए तो टाइम लाइननेस, यानी कि तीनों फैसिलिटी होगी तभी कम्युनिकेशन प्रोसेस सफल होगी, अन्यथा नहीं होगी। उसके बाद आपको कंपोनेंट, आपको जब किसी व्यक्ति को कुछ बोलना है तो मैसेज होना बहुत ज़रूरी है। भेजने वाला मतलब आप होंगे, आप किस चीज़ से भेज रहे हो उसके लिए आपको माध्यम यानी मीडियम की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे इंटरनेट है। जो प्राप्त करने वाला है वो भी होना चाहिए, पर प्राप्त सही व्यक्ति को हो उसके लिए नियम होना चाहिए। नियम को बोल देते हैं इंटरनेट की भाषा में प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ये पांचों चीज़ें होना चाहिए तभी बोल देते हैं हम कंपोनेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन। ये पांचों चीज़ नहीं रहेगी, कोई भी एक भी नहीं रहेगी तो कम्युनिकेशन सफल नहीं होगा। अब कम्युनिकेशन के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे सिंप्लेक्स मतलब वन वे। सिंप्लेक्स को क्या बोल देते हैं हम, वन वे। जैसे हम यहाँ देखेंगे सिंप्लेक्स को क्या बोलेंगे, एक ट्रांसमिट करने वाला और एक रिसीव करने वाला। जैसे उदाहरण के लिए टीवी देखते हैं आप तो सैटेलाइट से डेटा आ गया, आपने देख लिए, पर आप कुछ बोलते हो तो उधर नहीं जाता है, तो इसको ट्रांसमीटर और रिसीवर यानी कि सिंप्लेक्स बोलेंगे। एक होता है हाफ डुप्लेक्स, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में हम डेटा भेज भी सकते हैं और प्राप्त भी कर सकते हैं। मतलब क्या बोलना चाह रहा है कि भाई एक समय में या तो आप भेज सकते हो या तो आप प्राप्त कर सकते हो, तो इसे हम बोल देते हैं हाफ डुप्लेक्स। और एक और हो जाता है कि एक ही समय में भेज भी सकते हैं और एक उसी समय में प्राप्त भी कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैं अगर मैं किसी से फ़ोन में बात करूं तो मैं भी बोल रहा हूं, सामने वाला भी बोल रहा है, तो वो क्या कहलाता है, फुल डुप्लेक्स। और हाफ डुप्लेक्स किसका उदाहरण है, वॉकी टॉकी आपने सुना होगा, एक बार में सुनाई देता है या एक बार में बोला जाता है, तो इसे हम बोल देते हैं हाफ डुप्लेक्स। और वन वे को बोल देते हैं सिंप्लेक्स। ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद ये आपको सारी चीज़ें दी हुई यहाँ पे। दो कम्युनिकेशन और देखने को मिल जाते हैं, सीरियल और पैरेलल। जैसे हम बोल देते हैं सिंगल व्यक्ति को घुसने का दरवाज़ा और एक हो जाता है चैनल गेट। तो चैनल गेट में कितने व्यक्ति घुस सकते हैं एक साथ, आठ दस, और सिंगल दरवाजे में एक एक। ऐसे ही यहाँ पे एक लाइन बना दी गई, एक वायर बना दिया गया है जिसमें से एक एक बिट जा रही है, एक एक व्यक्ति जा रहा मान लो सेंडर से रिसीवर, तो इसे हम बोल देते हैं सीरियल। पर जिसमें एक साथ आठों की आठों चले गए, आठ वायर्स है सेंडर से रिसीवर तक, तो इसे हम बोल देते हैं पैरेलल। ठीक है, अब यहाँ देखिए सीरियल में भी दो चीज़ें देखने को मिलेगी। सीरियल में क्या मिलेगा, असिंक्रोनस और सिंक्रोनस। असिंक्रोनस में क्या हो जाता है, एक ग्रुप में भेजा जाता है। देखिए स्टार्ट बिट और एंड बिट, जीरो और वन, देखिए दोनों तरफ जीरो और वन है, देखिए जीरो और वन, स्टार्ट बिट और एंड बिट, तो बीच में गैप होता है, तो ऐसे गैप गैप करके ग्रुप बना के भेज रहे हैं, मतलब असिंक्रोनस सीरियल ट्रांसमिशन कहलाता है। और जिसमें कोई भी गैप नहीं होता, सब भीड़ से चले जा रहा है, एक लाइन से बिल्कुल चलने दो भीड़ चाल में, तो इसे हम बोल देते हैं सिंक्रोनस सीरियल ट्रांसमिशन। दोनों को आप समझ जाइए से। अब जब कम्युनिकेशन चाहिए तो केबल की ज़रूरत पड़ेगी। केबल मतलब नेटवर्क बनाने के लिए, जोड़ने के लिए, जैसे मान लो कीबोर्ड माउस को जोड़ना है तो केबल की ज़रूरत पड़ती है। उसी प्रकार नेटवर्क को जोड़ना है तो उसके लिए केबल की ज़रूरत पड़ती है। जैसे ट्विस्टेड पेयर केबल हो गई, कोएक्सियल केबल हो गई, ऑप्टिकल फाइबर हो गई। तो ट्विस्टेड पेयर जो होती है इस प्रकार से देखिए आप देखोगे तो ऐसे सिंगल भी आती है, दो वायर प्लस माइनस के, और प्लस माइनस प्लस माइनस करके मल्टीपल ग्रुप में भी आती है। तो ये भी दो कैटेगरी में होती है, एक अनसील्डेड हो जाती है जो बिना कवर के होती है, और एक सील्डेड हो जाती है जो देखिए पर्टिकुलर जैकेट के अंदर होती है। तो ये ट्विस्टेड पेयर मतलब पेयर में प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे जोड़े में आते हैं। कोएक्सियल केबल ज़्यादातर यूज़ होती है, देखिए ये जो केबल है लैन के लिए यूज़ होती है, ये जो केबल है लैन के लिए यानी लोकल एरिया नेटवर्क के लिए। और coaxial cable communication, city level के कम्युनिकेशन, जैसे डिश, डिश टीवी आपने देखा होगा, अपने घर में डीटीएच है, उसके लिए इस प्रकार का वायर यूज़ होता है। इसे हम बोल देते हैं कोएक्सियल केबल, जिसमें एक प्रकार से जो मेन कंडक्टर होता है कॉपर वायर, फिर एल्यूमिनियम का ब्राइडेड शील्ड होता है, बीच में आपका जो होता है आइसोलेशन यानी कि डी इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल होता है, फॉइल सील्ड भी होती है, और ऊपर आपका आउटर रैपर होता है यानी कि जैकेट होती है, जो कि बाहरी चीज़ों से इससे नुकसान होने से बचाती है। फिर एक और होता है आपका फाइबर ऑप्टिक केबल, जिसमें कांच के रेशों के माध्यम से डेटा को ट्रांसमिट किया जाता है बहुत बड़ी मात्रा में। तो ये हो जाते हैं हमारे नेटवर्क केबल। आप इसके बारे में भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ें डिस्क्राइब कर दी गई है। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर देखने को मिल जाता है। कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान के अंतर्गत नेक्स्ट टॉपिक है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। अब देखिए जब हम गूगल से सर्च करते हैं, चलिए मैं गूगल आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने कोई भी आईडी ओपन करे और आईडी ओपन करने के बाद हम जो है यहाँ पे चलते हैं गूगल में। तो हम यहाँ कोई ना कोई चीज़ तो सर्च करेंगे। उदाहरण के लिए हम यहाँ सर्च कर लेते हैं M C U dot A C dot in, ये हमने सर्च करे तो देखिए ये जो हमने सर्च करे थे वो कहीं ना कहीं गया है और वहाँ से वापस आया है। जैसे फिर इस पर भी क्लिक करेंगे तो भी इंस्ट्रक्शन गया है और फिर वापस आया है, यानी कि सर्च कौन कर रहा है, हम, और आया जा कहाँ रहा है, कहीं ना कहीं जा रहा है और उसके बाद आ भी रहा है। इसका मतलब हम हो गए क्लाइंट, हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना, रिक्वेस्ट करने वाले को बोलेंगे क्लाइंट, और जहाँ पे प्रोसेस हो रही है जो हमको प्रोसेस करके वापस दे रहा है वो हो जाएगा सर्वर, यानी कि वो भी एक कंप्यूटर है, हम भी एक कंप्यूटर है, कंप्यूटर से सर्च कर रहे हैं। तो हम हो गए क्लाइंट और वो हो गया सर्वर। और क्लाइंट और सर्वर से जो स्ट्रक्चर बना है, डेटा जा रहा है, डेटा आ रहा है, किस प्रकार स्ट्रक्चर काम कर रहा है, उसी को हम बोल देते हैं क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। तो यहाँ देखिए प्रोसेस हो रहा है, कितनी देर में आ रहा है, ये डिपेंड करता है वेबसाइट की स्पीड या फिर हमारी इंटरनेट की स्पीड या फिर कंप्यूटर की स्पीड पर। तो चलिए यहाँ समझते हैं क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर का मतलब। क्लाइंट के द्वारा, मतलब जो व्यक्ति रिक्वेस्ट करता है इंटरनेट के माध्यम से किसी पर्टिकुलर सर्वर को, मतलब कंप्यूटर को, और उस कंप्यूटर के द्वारा रिक्वेस्ट को पूरा किया जाता है, तो इस स्ट्रक्चर को हम बोल देते हैं क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। अब क्लाइंट मोबाइल भी हो सकता है, डेस्कटॉप भी हो सकता है, लैपटॉप भी हो सकते हैं। और सर्वर आपका एक मशीन होती है, high capacity, high storage, high performance, बहुत सारी कैपेसिटी उसमें होती है, उसे हम सर्वर मशीन बोल देते हैं, जो सारी रिक्वेस्ट को सॉल्व करने का काम करती है रिस्पॉन्स के तौर पर। ठीक है, तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर समझ गए। क्लाइंट और सर्वर से मिलकर बना जो स्ट्रक्चर होता है जिसमें रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स होता है, उसे हम क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर बोल देते हैं। और यहाँ पे आपको क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर के अंतर्गत देखने मिलेगा जो नेटवर्क आर्किटेक्चर है, जिसके अंतर्गत आपको क्लाइंट और सर्वर है, जिसमें सर्वर क्लाइंट द्वारा यूज़ किए जाने वाले रिसोर्सेज और सर्विसेज को स्टोर करके रखता है, जब भी क्लाइंट को ज़रूरत होती है उसको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इस आर्किटेक्चर में नेटवर्क या इंटरनेट कनेक्शन पर जो सेंट्रल सर्वर है उससे जुड़े होते हैं सभी क्लाइंट और रिक्वेस्ट करते हैं और रिस्पॉन्स प्राप्त करते हैं। क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर को नेटवर्किंग कंप्यूटिंग मॉडल या क्लाइंट सर्वर नेटवर्क मॉडल के रूप में भी जाना जाता है, जिसमें रिक्वेस्ट और सर्विसेज कंप्लीट नेटवर्क पर जो है डिस्ट्रीब्यूट होती है। इसके अलावा बाकी बहुत सारी चीज़ें जैसे फाइल सर्वर हो सकता है, print server, network traffic, network server हो सकता है, डेडिकेटेड सर्वर भी हम ले सकते हैं अपनी कैपेसिटी के अनुसार, या फिर जो है आपका कंप्लीट रूप से मिला जुला जो सर्वर है उसको यूज़ कर सकते हैं। क्लाइंट पीसी या वर्क स्टेशन के रूप में हो सकते हैं, जिसमें एप्लीकेशन रिक्वेस्ट करने के लिए होते हैं, बहुत सारे संसाधनों को यूज़ कर सकते हैं हम। और यहाँ बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है। अब client process and server process की बात करें तो क्लाइंट क्या क्या कर सकता है। क्लाइंट एक कंप्यूटर सिस्टम है, मतलब हम मान लो एक कंप्यूटर सिस्टम है जिसमें नेटवर्क से जुड़े अन्य कंप्यूटरों से हम जुड़े होते हैं, सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं और रिस्पॉन्स को प्राप्त करते हैं। ये बेसिक चीज़ हो गई क्लाइंट प्रोसेस। पर सर्वर प्रोसेस की बात करें तो ये एक प्रकार से मेन कंप्यूटर होता है जिसमें जितने भी क्लाइंट होते हैं उनकी सर्विसेज और जो प्रोसेस होती है उसको स्टोर करके, फाइल को स्टोर करके रखते हैं, और जब भी क्लाइंट के द्वारा रिक्वेस्ट की जाती है उसको प्रोसेस करके रिस्पॉन्स के रूप में प्रोवाइड करते हैं क्लाइंट को। तो ये सारा काम किसका होता है, सर्वर की प्रोसेस होती है। तो इसके बारे में आप एक बार पढ़ लेना। एग्जाम्पल की बात करें तो सर्वर दो कैटेगरी में होते हैं, मतलब क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर दो कैटेगरी में, जिसमें क्लाइंट सीधे डाटाबेस से इंटरेक्ट करता है, यानी कि सीधे सर्वर से इंटरेक्ट करता है, उसको बोल देते हैं टू टायर, यानी कि दो स्टेप। जिसमें मिडिल में कोई एजेंट है, मान लो अपाचे सर्वर हो सकता है, A S P dot net हो सकता है, जिसमें क्लाइंट सीधे डेटाबेस से ना जुड़कर किससे जुड़ता है, मीडिएटर से। तो इस मीडिएटर वाले जो आर्किटेक्चर उसको बोल देते हैं थ्री टायर आर्किटेक्चर। तो दोनों को आप समझ सकते हैं, टू टायर और थ्री टायर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर नेटवर्क की। कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान के अंतर्गत कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? भाई दो या दो से अधिक कंप्यूटर जब आपस में जुड़ते हैं और सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, इसके लिए पर्टिकुलर एक नियम यानी कि एक रूल की ज़रूरत पड़ती है, उस रूल को प्रोटोकॉल बोलते हैं। तो पर्टिकुलर प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं और आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, तो इसे हम बोल देते हैं कंप्यूटर नेटवर्क। कंप्यूटर नेटवर्क को अलग अलग कैटेगरी में बांटा गया है, जैसे एक बिल्डिंग एक कैंपस में अगर है तो लोकल एरिया नेटवर्क, अगर वो पूरे शहर में है, पूरे मेट्रो सिटी में है तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, अगर वो क्या कहाँ है, अगर देखने को मिलेगा हमको पूरे विश्व में, पूरे विश्व बोले तो पूरी दुनिया में, तो उसे बोलेंगे वाइड एरिया नेटवर्क, यानी कि आपको इंटरनेट इसका उदाहरण ले सकते हैं। तो ये तीन कैटेगरी हमको देखने को मिल जाती है। और एक और देखने को मिल जाता है VPN, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, तो उसको भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो कंप्यूटर नेटवर्क मतलब दो या दो से अधिक कंप्यूटर जब आपस में जुड़े होते हैं उसे हम कंप्यूटर नेटवर्क बोल देते हैं। अब इसमें कंप्यूटर क्लाइंट क्लाइंट भी हो सकते हैं, कंप्यूटर क्लाइंट और सर्वर भी हो सकते हैं, जैसे मैंने क्लाइंट सर्वर आपको बताया। तो हम देखें यहाँ पे इसके फ़ायदे आप पढ़ लेना। एक हो जाता है विभिन्न क्लाइंट मिलकर सर्वर से क्या करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, रिक्वेस्ट को पूरा करते हैं। और एक हो जाते हैं क्लाइंट क्लाइंट मिलकर अपनी रिक्वेस्ट को और जो है मतलब एक प्रकार से अपनी जो रिक्वायरमेंट उसको पूरा करते हैं। तो यहाँ देखिए आपको देखने मिलेगा एक सर्वर है, सर्वर में सारे कंप्यूटर जुड़े हुए हैं और इस प्रकार के मॉडल को क्लाइंट सर्वर मॉडल बोल देते हैं। दूसरा जो है आपको देखने मिलेगा peer to peer. Peer to peer में मल्टीपल कंप्यूटर क्लाइंट जुड़े हुए हैं, सब आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं और अपनी रिक्वेस्ट को पूरा कर रहे हैं, यानी रिस्पॉन्स प्राप्त कर रहा है, तो इसको पी टू पी यानी पीयर टू पीयर नेटवर्क बोल देते हैं। अब लैन मैन वैन की बात करें तो मैंने बेसिक बता दिया, एक बिल्डिंग एक कैंपस में जो भी कंप्यूटर का नेटवर्क होगा वो कहलाता है लोकल एरिया नेटवर्क। एक पर्टिकुलर सिटी में जो नेटवर्क होगा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। एक पूरे विश्व में जो नेटवर्क होगा लोकल मतलब एक प्रकार से वाइड एरिया नेटवर्क, यानी कि इंटरनेट को हम वाइड एरिया नेटवर्क बोल सकते हैं। इसके बाद आप देखोगे इसके फीचर्स है, कुछ इसके कंपोनेंट दिए हुए हैं, जैसे नेटवर्क एडाप्टर होता है, medium, network medium, cable connector, LAN को बनाने के लिए कुछ कंपोनेंट है। उसके बाद लैन के लिए वायरलेस लैन यानी राउटर होता है, राउटर से आप सभी को कनेक्ट कर सकते हैं आज की डेट में। पूरे शहर में, शहर के लिए यूज़ होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। उसके बाद आप देखोगे पूरी दुनिया के लिए वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है, तो इनके बारे में आप पढ़ सकते हैं। अब वीपीएन की बात करें तो हेडक्वार्टर है जहाँ पे सभी एम्प्लॉय है उनको एक यूज़र नेम पासवर्ड दे दिया जाता है इस कंपनी के नेटवर्क को एक्सेस करने के लिए। अब क्या हमेशा यूज़र जो एम्प्लॉय है यहीं रहेगा कि नहीं, वो कहीं और रहते हुए भी कंपनी में काम कर रहा है, कैसे, यूज़र नेम पासवर्ड के थ्रू। तो ऐसे नेटवर्क को बोल देते हैं वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, वीपीएन, ठीक है। तो वीपीएन जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कुछ किसी कंपनी के लिए सिक्योरिटी के तौर पर। चलिए नेटवर्क के अंतर्गत यहाँ पे हम बात कर लेते हैं मॉडेम की। तो मॉडेम जो है एक प्रकार से क्या करता है, इंटरनेट जब हम चलाते हैं तो हमको मॉडेम की ज़रूरत पड़ती है। कोई भी, जैसे मान लो एक दोस्त है और एक सामने वाला दोस्त, डेटा आदान प्रदान करना है तो उसके में भी मॉडेम लगा होगा और आपके में भी।
तो इंटरनेट में जो डा-, डाटा आता है वो आता है एनालॉग सिग्नल, और आपके कंप्यूटर में जो डाटा है वो आता है डिजिटल। तो एनालॉग को डिजिटल में बदलता कौन? मॉडेम। और इसी प्रकार इधर से जब डाटा जाता है डिजिटल को एनालॉग में बदलता है मॉडेम। तो सिंपल सी बात है, डिजिटल को एनालॉग में बदलना मॉड्यूलेशन कहलाता है, यानी कि मॉडेम जो है दो शब्दों से मिलकर बना है। देखिए एमओडी मतलब डिजिटल टू एनालॉग और analogue to digital. Analogue to digital को बोल देते हैं डीमॉड्यूलेशन और डिजिटल टू एनालॉग को बोल देते हैं मॉड्यूलेशन, और दोनों काम ये करता है, इसलिए इसे मॉडेम बोल देते हैं। तो इधर भी ज़रूरत पड़ती है और इधर भी, तो इसलिए यहाँ पे मॉडेम बहुत ज़रूरी होता है। कुछ इसके फीचर्स देख सकते हैं मॉडेम के, साथ ही इसके प्रकार जैसे एक्सटर्नल मॉडेम, इंटरनल मॉडेम आपको देखने में मिल जाता है। और यहाँ बेसिक चीज़ें हमने नेटवर्क के बारे में देख ली, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं इंटरनेट कनेक्टिविटी की। तो इंटरनेट कनेक्टिविटी क्या होती है भाई? जब हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो इंटरनेट की कनेक्टिविटी होती है। अलग अलग प्रकार से होती है, कोई ब्रॉडबैंड से होता है, कोई मोबाइल से होता है, कोई डोंगल से होता है। तो ये सब प्रकार यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो कौन कौन से हैं? जैसे डायल अप कनेक्शन हो जाता है, I S D N हो जाता है, लीज्ड लाइन आप देख सकते हैं। उसके अलावा आप देखोगे तो वी सेट आप देख सकते हैं, यू एस बी कनेक्शन है, वायरलेस कनेक्शन है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, ये सभी जो है कनेक्टिविटी के उदाहरण के रूप में माने जाते हैं। तो इसका आप जो है एक प्रकार से पढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखोगे डायल अप कनेक्शन, यहाँ पे हम देखेंगे तो डायल अप कनेक्शन के बारे में सामान्य टेलीफोन लाइन के द्वारा हम हमारे कंप्यूटर में इंटरनेट चलाते हैं। तो हर बार हमको डायल करना पड़ता है और इसकी जो स्पीड होती है किलोबाइट पर सेकेंड होती है। तो काफ़ी ज़्यादा पुरानी टेक्निक आज की डेट में यूज़ नहीं की जाती। फिर आगे लीज लाइन, कोई कंपनी कोई संस्था अपने लिए पर्टिकुलर प्राइवेट नेटवर्क ले लेती है तो उसे लीज लाइन नेटवर्क बोल देते हैं, यानी कि इंटरनेट जो है चौबीस घंटे उपलब्ध रहता है इस कनेक्शन में। नेक्स्ट है, इसमें देखिए एक प्रकार से डायलअप जैसा ही होता है, पर इसमें जो है डेटा डिजिटल रूप में सारी चीज़ों में भेजा जा सकता है और इसमें एडाप्टर चेंज हो जाता है। मॉडेम की जगह क्या यूज़ होता है? I S D N, integrated service digital network. तो इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। फिर उसका ही अपग्रेड रूप आ गया क्या? उसका अपग्रेड रूप आ गया D S L. D S L मतलब हो गया डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, जिसमें मॉडेम होता है और मॉडेम जो है कंप्यूटर में इंटरनेट चलाने का काम करता है फ़ोन लाइन के थ्रू। उसके बाद R F radio frequency, radio frequency भी जो है एक प्रकार से एक ज, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में डेटा ट्रांसमिट करने के लिए आर एफ का यूज़ किया जाता है, रेडियो रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज़ किया जाता है। उसके बाद ब्रॉडबैंड, तो ब्रॉडबैंड कनेक्शन तो आप अभी देख सकते हैं वर्तमान में, जिसमें वाईफाई भी चलता है, लैन केबल के माध्यम से भी हम जो है चीज़ों को देख सकते हैं। फिर वी सेट, किसी ऐसे एरिया, इंटीरियर एरिया में जहाँ पर लाइन बिछाना पॉसिबल नहीं है, तो उस एरिया में इस छतरी के थ्रू सैटेलाइट में जाता है, सैटेलाइट के थ्रू इस छतरी में जाता है और रिसीवर को यहाँ पर प्राप्त हो जाता है। तो इस इंटरनेट को वी सेट यानी कि वेरी स्मॉल एपर्चर टर्मिनल बोला जाता है। नेक्स्ट है यूएसबी मॉडेम, जो डोंगल के थ्रू चलाया जाता है। आज की डेट में हम जैसे मोबाइल के थ्रू भी चलाते हैं या फिर डोंगल के थ्रू चलाते हैं। जियो फाइबर आता था, जियो फाइबर या जियो फाई आती थी छोटी सी डिवाइस, वो उससे हम चला सकते थे, वो कहलाती थी यूएसबी मॉडेम। फिर है कंपोनेंट्स ऑफ नेटवर्क।
मॉडेम हमने देख लिए। हब जो है मल्टीपल कंप्यूटर को आपस में जोड़ता है। तो एनआईसी जो है ईथरनेट से, मतलब जो है ईथरनेट केबल फंसाने के लिए यूज़ की जाती है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जिसमें नहीं फंसाना वो वायरलेस कहलाती है। नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब नेटवर्क को मैनेज करने वाले ऑपरेटिंग सिस्टम को एनओएस बोल देते हैं, network operating system. Ethernet hub multiple computer को आपस में जोड़ने का काम करता है हब। ब्रिज जो है दो नेटवर्क को, मान लो एक कमरे का नेटवर्क है, दूसरे कंप्यूटर कमरे का नेटवर्क, दोनों को जोड़ने के लिए एक डिवाइस यूज़ होगी जिसे हम बोल देते हैं ब्रिज, यानी दो सड़कों को जोड़ने के लिए ब्रिज का उपयोग किया जाता है। दो आ, मतलब तरफ को, जैसे नदी गई है, नदी के दोनों किनारों को जोड़ने का काम कौन करेगी, ब्रिज। उसी प्रकार ब्रिज जो है आपको अलग अलग प्रकार से यहाँ देखिए आपको एसआई मॉडल की डेटा लिंक लेयर पर काम करता है। डेटा लिंक बोले तो यहाँ पे आप देखो data link layer, data link layer यानी ओएसआई मॉडल का कंप्लीट लेक्चर आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में नेटवर्क वाले में, उसको पढ़ सकते हैं। स्विच आप देखोगे, स्विच भी मल्टीपल यहाँ पे देखने को मिलेगी, मतलब मल्टीपल कंप्यूटर को आपस में जोड़ने का काम। राउटर कंप्यूटर को जोड़ भी देता है और वायरलेस के थ्रू इंटरनेट भी प्रोवाइड करता है। उसके बाद गेटवे आप देखने मिलेगी, अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम को आपस में जोड़ने का काम करेगी नेटवर्क को गेटवे, ठीक है। तो ये जो है आपको ओएसआई मॉडल के सबसे ऊपर वाली लेयर पर काम करती है। ओएसआई मॉडल हमने देख लिए। तो यहाँ पे हमने बात करी किसकी, नेटवर्क की कनेक्टिविटी की। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं टोपोलॉजी की। टोपोलॉजी क्या होती है? नेटवर्क की संरचना। जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर जब आपस में जोड़ते हैं तो उससे एक संरचना तैयार होती है, उस संरचना को हम टोपोलॉजी बोल देते हैं। जैसे मुख्य रूप से ring topology, mesh topology, mesh का ही अपग्रेडेड है, फुल्ली कनेक्टेड, फिर स्टार है, फिर ट्रे है, उसके बाद बस है, उसके बाद लाइन है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं बस जो होती है उसी प्रकार लाइन टोपोलॉजी भी होती है। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख लेते हैं ताकि हमारे कंप्यूटर की जो बेसिक ज्ञान है वो कंप्लीट हो सके और आपको सारी चीज़ें यहाँ पे मिल सके। तो टोपोलॉजी मतलब अरेंजमेंट, कंप्यूटर के अरेंजमेंट को किस प्रकार आपने दर्शाया है उसे टोपोलॉजी बोलते हैं। सबसे पहले हो जाती बस, एक बैकबोन होती है, बैकबोन जो मेन लाइन और सभी कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं और यहाँ से डेटा को ट्रांसमिट करते हैं और प्राप्त करते हैं, मतलब एक में डाटा भेजा सभी को प्राप्त हो जाता है, ये कहलाती है बस टोपोलॉजी। इसके अलावा लाभ हानि आप पढ़ लेना। स्टार टोपोलॉजी की अगर बात करें तो यहाँ पे एक मीडिएटर डिवाइस होती है जिसमें सारे कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं। अगर मीडियम डिवाइस ख़त्म हो जाती मीडिएटर तो स्टार टोपोलॉजी फेल हो जाएगी, मतलब सभी आपस में जुड़े होते हैं। उसके बाद हो जाती है रिंग टोपोलॉजी। सब कंप्यूटर एक दिशा में ऐसे जुड़े होते हैं और राउंड से एक दिशा में ही ट्रांसमिट होता है डेटा, इसे बोल देते हैं रिंग टोपोलॉजी। और रिंग टोपोलॉजी में कुछ घाटे थे, उसको अपग्रेड किया गया मेश टोपोलॉजी से। देखिए अब ये कंप्यूटर इसको भी भेज सकता है, इसको भी और इसको भी।
ठीक है, मतलब सब कंप्यूटर आपस में एक दूसरे से कनेक्ट हो गए, तो इसका मतलब मेश टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी का अपग्रेडेड। इसी प्रकार ट्री टोपोलॉजी की बात करें तो बैकबोन है, बैकबोन के बाद स्टार टोपोलॉजी यानी बस टोपोलॉजी, उसके बाद ट्री टो मतलब यहाँ पे स्टार टोपोलॉजी आप देख सकते हैं और स्टार टोपोलॉजी से सब चीज़ें जुड़ी हुई है। और यहाँ हाइब्रिड की बात करें तो मल्टीपल टोपोलॉजी मिलाकर क्या करते हैं, एक टोपोलॉजी बनाते हैं, उसे बोल देते हैं हाइब्रिड टोपोलॉजी। तो यहाँ पे हमने जो है टोपोलॉजी के बारे में कंप्लीट रूप से डिटेल में बात की और साथ ही जितना भी हमारा नॉलेज था कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान का, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ये कंप्लीट हो चुका है। आप लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखें और ध्यान से देखें। एक बार देखने में अगर संतुष्टि नहीं होती दो बार देखें, और वीडियो देखने के बाद आप जो है दूसरों तक ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो के नीचे कमेंट भी ज़रूर करा करें, जो भी मैं पूछता हूँ या आपका फीडबैक या कुछ आपको फीडबैक देना है, जो भी चीज़ है कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।